Hello friends, welcome to UPSC wallah। सभी बच्चों का बुनियाद बैच में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पॉलिटी एनसीईआरटी क्लास एट में social justice and marginalisation. देखेंगे कि सामाजिक न्याय और हाशियाकरण जो है वह क्या है, क्या कॉन्सेप्ट है ये, सामाजिक न्याय क्यों होना चाहिए, किसके लिए जस्टिस की बात की जा रही है, कितने प्रकार के जस्टिस की बात की जा रही है। और लास्ट मैंने आपको बताया था कि मार्जिन का मतलब जो है वह क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ए फोर साइज पेज पर लिख रहे हैं तो साइड में वो हिस्सा जिस पर आप अपने ए बी सी डी या फिर बाकी जो सीरियल नंबर है इसके लिए छोड़ देते हैं, यानी पूरे पेज का एक छोटा हिस्सा। ठीक उसी उसी तरह से कि समाज में जब इतने बड़े इतना इतने ज़्यादा रिसोर्सेज एंड लाभ हैं, उसमें भी एक ऐसा हिस्सा जो वंचित है इन सब लाभों से और साइड में ढकेल दिया गया है, उसकी बात हम आज करने वाले हैं। तो देखिए बच्चों, अभी तक हम जो चर्चा इसके पहले कर चुके हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड सेक्युलरिज्म, भारतीय संविधान क्या है, क्यों इसकी जरूरत है, ये चर्चा हो चुकी। सेक्युलरिज्म, धर्मनिरपेक्षता क्या है, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में धर्मनिरपेक्षता क्या है, और अगर हम वेस्टर्न जो कंट्रीज है उनसे अगर हम कंपैरिजन करते हैं तो वो क्या है। Parliament and the making of law, अगर हम संसद की बात करें कि क्यों आखिर ज़रूरी है और लेजिस्लेटिव जो संसद है, हमारी विधायिका है, वह कैसे नियम बनाती है, वो जो कानून है अगर वह सही नहीं है, अनपॉपुलर है, बायस्ड है, तो लोग आखिर कैसे उन कानूनों से हट सकते हैं, उन्हें खत्म करवा सकते हैं। नेक्स्ट हमने लास्ट हमारी जो चर्चा है वह जुडिशरी को लेकर हुई कि डेमोक्रेसी का वन ऑफ इंपॉर्टेंट जो एक पिलर है वह हमारी जुडिशरी है, जो एक डेमोक्रेसी में सिटीजन्स के राइट को बनाए रखता है। और लास्ट हमारी चर्चा जुडिशरी का स्ट्रक्चर क्या है, फंक्शंस क्या है, कॉलेजियम सिस्टम क्या है, कितने नंबर ऑफ जजेस होते हैं, कितना सुप्रीम कोर्ट कैसे एस्टेब्लिश हुआ, उसके पहले क्या उसकी स्थिति थी, और उसके बाद हमने हाई कोर्ट्स की भी चर्चा की। ठीक है, रिट कितने प्रकार की दायर की जाती है, फंडामेंटल राइट के डिफेंडर के रूप में सुप्रीम कोर्ट है, इसकी हमारी चर्चा हुई। अंडरस्टैंडिंग और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, लास्ट हमने देखा कि भाई अगर कोई हमारे यहाँ जो अपराध है, कोई क्राइम है, जैसे कोई हम थेफ्ट की बात करें, चोरी की बात करें, है ना, मर्डर की बात करें, तो इस तरह के अपराधों से निपटने के लिए हमारे पास क्या एक व्यवस्था है। तो हमने यहाँ पर पुलिस की बात की थी, वकील की बात की थी, जजेस की बात की थी, लॉ की बात की थी। अब आज जो हमारा चैप्टर है, ठीक है, आप देखेंगे दोनों चैप्टर्स आपके social justice seven and eight, social justice and marginalisation से जुड़ते हैं। फर्स्ट में आपको बताया गया है कि आखिर जो हाशियाकरण marginalisation है वह है क्या, एंड सेकंड सेकंड में कहा गया कन्फ्रंटिंग, है ना, कि कैसे आखिर इसको हटाया जाए, कैसे इससे बचा जाए, ठीक है, कैसे इससे निपटा जाए। तो ये दो चैप्टर्स हम शुरू करते हैं। चलिए, सो ये वाली बुक हम कर रहे हैं अभी, ठीक है।
एक और क्लास आपकी होगी और हम लास्ट नेक्स्ट क्लास में ये दोनों हमारे यूनिट जो चैप्टर है वह हो जाएंगे, यूनिट फाइव कवर हो जाएगी, एक और क्लास होगी एंड इसके बाद हम जो है वह क्लास नाइन की जो एनसीईआरटी है डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्ट वन, लोकतांत्रिक राजनीति पार्ट वन, यहाँ से शुरू करेंगे। ठीक है, इसमें फाइव चैप्टर्स हैं, सो I think आपका जो ये वाला जो वीक है बच्चों इसमें खत्म हो जाएगा ये। चलिए आगे देखते हैं हम टू बी कवर्ड, आखिर कौन कौन से ऐसे टॉपिक है वह हम कवर करेंगे। और इसके पहले मैं बता दूं कि आपका यूपीएससी हिंदी जो यूट्यूब चैनल है वह लॉन्च हो चुका है, तो उसमें आपको एनसीईआरटी को लेकर हिंदी मीडियम के जो हिंदी माध्यम में सारे बैचेस है वह मिलने वाले हैं, सारे जो उसकी लैंग्वेज है बोलने की लिखने की सारी हिंदी होगी, तो आपको कोई टेंशन उसमें नहीं लेना है। चलिए शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे सोशली मार्जिनलाइज, ठीक है, सामाजिक रूप से जो हाशिएकरण है आखिर वह है क्या, आदिवासी क्या है, आदिवासियों को लेकर क्या परंपराएं हैं, क्या स्टीरियोटाइपिंग है, क्या विचारधारा है लोगों की, आदिवासी और विकास का मुद्दा, माइनॉरिटीज एंड marginalisation, अल्पसंख्यक जो है वह कैसे हाशिए पर हैं, invoking fundamental right, law for the marginalised, promoting social justice, protecting the right of Dalit and Adivasi, S C S T, prevention and atrocities act 1989 and Adivasi demand and the 1989 act. ठीक है, ये हमारे तो रिवाइज, थोड़ा सा रिवाइज रिवीजन जो है वह हो जाए। लास्ट हमने देखा था कि हमारी जो आपराधिक न्याय प्रणाली है उसमें ये सारी बातें बच्चों हमने पढ़ी थी। ठीक है, तो हमने देखा था कि भाई जुडिशरी क्या है, पीआईएल का जो सिस्टम है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, लोकहित के लिए जो याचिका जो एक प्रावधान किया गया था उस उस मुकदमे को पीआईएल जो कि 1980 से आया और जो पीएन भगवती जस्टिस थे जो कि हमारे सेवनटीन्थ नंबर के सत्रहवें नंबर के जो हमारे मुख्य न्यायाधीश थे, उनके द्वारा सबसे पहले स्वतः संज्ञान लेते हुए क्या किया गया था, सुओ मोटो लेकर क्या किया गया था, चालीस हजार से ज्यादा जो कैदी हैं उनको छोड़ दिया गया था जो विचाराधीन है, जिस पर अब तक जो अपराध है वह सिद्ध हुए। What is the role of the police in the investigation in the crime, ये देख चुके हैं। पुलिस पब्लिक प्रोसिक्यूटर क्या है, ठीक है, रोल ऑफ द जज क्या है, फेयर ट्रायल क्या है, निष्पक्ष जो सुनवाई है वह क्या है। ठीक है, आर्टिकल 22 को हमने समझा था कि अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा रहा है, अरेस्ट किया जा रहा है, तो आप उसके पास तीन राइट्स है। एक तो आपको जब आप उसे अरेस्ट कर रहे हो आपको कारण बताना अनिवार्य है। सेकंड है, कारण बताने के साथ साथ आप 24 घंटे में उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे, उसकी पेशी होगी। एंड थर्ड क्या है, उसे अपने मनपसंद वकील चुनने का अधिकार है ताकि वह अपना बचाव कर सके, है ना। तो यहाँ पर ये हमने चर्चा लास्ट की। अब चलो शुरू करते हैं और ये जो चैप्टर है इसमें हम बात करेंगे social justice and the marginalised, ठीक है, सामाजिक न्याय और हाशियाकरण, सामाजिक न्याय व हाशियाकरण।
फर्स्ट इसमें होगा कि आखिर सामाजिक रूप से जो मार्जिनलाइज्ड है ये है क्या socially, who are the आदिवासी, ठीक है, कि जिसको आप आदिवासी कह रहे हैं वो कौन है, आदिवासी एंड स्टीरियोटाइपिंग क्या है, डेवलपमेंट क्या है, ठीक है, आदिवासियों को लेकर क्या आपकी भावनाएं हैं, कौन है ये, और साथ ही डेवलपमेंट का इन पर जो है वह क्या असर पड़ता है उस पर भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है। आदिवासी जो है उनकी क्या प्रचलित स्टीरियोटाइपिंग, मतलब लास्ट हमने देखा था ना कि स्टीरियोटाइप अपनी रूढ़िवादिताएं जो है वह बना लेना, मतलब एक प्रचलित छवि कि जब आपके दिमाग में आता है कि आदिवासी एरिया होगा या कोई आदिवासी, तब आपके दिमाग में क्या आता है कि आखिर उसकी जो छवि है आपके दिमाग में क्या उभरती है, ठीक है। आदिवासी and development, minorities and marginalisation, and साथ में हम मुस्लिम कम्युनिटी को भी पढ़ेंगे इसमें, क्योंकि मुस्लिम कम्युनिटी जो है वह भी हाशिए पर है because of social and economic जो डेवलपमेंट के जो बेनिफिट्स है जो अदर कम्युनिटीज को मिले वो इसे नहीं पाए, ठीक है, ठीक है। सो सबसे फर्स्ट देखो मार्जिनलाइज का मतलब क्या है, ठीक है, मार्जिनलाइज का मतलब आखिर है क्या, समझते हैं। सबसे पहले देखो बच्चों कि जब हम देखते हैं एक पेज को लेते हैं, ठीक है, इस पेज के सहारे पूरा जो मार्जिन है वो हम समझेंगे। बन गया पेज, बन गया, चलो ठीक। अब देखो आपका अब ये जो हिस्सा है तो मैं येलो से कवर कर रही हूँ, ठीक है, ये जो हिस्सा है बच्चों इसे हम कहेंगे मार्जिन। आप जब पेपर लिखते हैं तब आपको पेज पे ये हिस्सा दिखता है, ठीक है, इसे हम क्या कह रहे हैं, मार्जिन। ये तो मार्जिन हो गया, हम पढ़ रहे हैं marginalisation, हाशियाकरण, ठीक है। तो आप, आप सोचो कि ये जो है वह पूरी हमारी सोसाइटी है, ठीक है, ये जो है ये पूरी हमारी सोसाइटी है और हमारे जो ज़्यादातर रिसोर्सेज है वह इस बड़े भा-, वाले भाग में। मान लो अगर पूरा ये पूरा पेज रिसोर्स होगा तो ये तो कम हो गया ना रिसोर्स, इनके पास जो भी यहाँ पर कम है, आपके पास कम जगह होती है, यहाँ पर आप जो भी लिखते हैं अपने क्रमांक लिखेंगे, 1 2 3 लिखेंगे, हेडिंग लिखेंगे, तो ये जो पेज की ये जगह है बच्चों, आपके पास एक कम जगह होती है, आप यहाँ कम लिख पाते हो, है ना, यहाँ पर कम रिसोर्सेज हो पाते हैं। बस ठीक वैसे ही सोसाइटी में है कि एक जो हिस्सा है उसके बाद समाज का ये, ये डेवलपमेंट एंड ये हिस्सा उसको मिला है और दूसरा जो, अ, अ, समाज के कुछ कम्युनिटी है वह इस हिस्से में है, ठीक है। तो अब देखो समाज का पहले हम ये हिस्सा कवर करते हैं, ठीक है। तो मार्जिन का मतलब क्या हुआ, मार्जिन का मतलब हो गया बच्चों to be force to occupy the site, ठीक है। समाज के ऐसे community to be force to occupy the sides. मतलब समाज में, सोसाइटी में क्या करना, उनको किनारे पर ढकेल देना या फिर उनको किनारे पर रहने के लिए बाध्य करना, ठीक, ठीक है। ठीक वैसे ही देखो कि अगर मान लो आप, आप किसी आप दोस्तों में आप सभी एक गेट टुगेदर रखते हैं और उसमें वेज और नॉन वेज खाने वाले लोग हैं, ठीक है, तो आप देखेंगे कि एक ही व्यक्ति है जो उसमें प्योर शुद्ध शाकाहारी है, है ना, प्योर वेजिटेरियन है, जो कि केक में अगर एग भी हो तो वह नहीं खा रहा है, तो वो क्या हो रहा है, वो एकदम दूर बैठा है, अलग थलग बैठा हुआ है, उससे कोई मतलब नहीं, उसे बाकी चीज़ें नहीं मिल रही जो बाकी लोगों को अवेलेबल है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब आप इस स्थिति को समझ रहे हैं, ठीक वैसा ही समाज में है बच्चों कि समाज में जो रिसोर्सेज है वह मेजोरिटी के पास है, ऐसी कम्युनिटी जिसका वर्चस्व हो गया, एक टिरेनी स्थापित हो गई है, उसके पास रिसोर्सेज है, आर्थिक रिसोर्सेज है, उसके पास पॉलिटिकल पावर है, उसके पास वेल्थ है, वो धन संपदा उसके पास बहुत ज़्यादा है, और एक ऐसा वर्ग है जिसके पास ये सारी चीजें नहीं है, उसे कहा कि भाई किनारे पर रहो तुम्हें चीजें जो है वह कम मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब हम हाशिया की बात करेंगे, मार्जिनलाइज्ड की बात करेंगे, तो ये क्या हो गया, किनारे पर ढकेल देना, है ना, किसी को क्या करना, किनारे पर ढकेल देना, किनारे पर ढकेलना। अब देखो, अब रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई इसको सेंटर में नहीं रखा है ना, सेंटर में हमने नहीं रखा, इसके बहुत सारे रीजंस हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक रीजन हम देखें कि ये जो है वह डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं, इनकी जो भाषा है वो अलग है, ठीक है, इनकी जो लैंग्वेज है ये अलग है, इनके जो त्यौहार है वे अलग है, इनके जो फेस्टिवल है ये भी कैसे है, डिफरेंट है। इसके अलावा इनके जो कस्टम है, ये जो कपड़े हैं, जो कपड़े पहन रहे हैं, ठीक है, जो भी है वो अलग है आपसे, है ना, कस्टम्स इनके अलग हैं, ट्रेडिशंस अलग है, इनका रिलीजियस ग्रुप अलग है, सबसे बड़ी बात रिलीजियस जो ग्रुप है वो अलग है, ठीक है, अलग धर्म के हैं, अलग भाषा के, अलग त्यौहार मनाते हैं, अलग कपड़े पहनते हैं। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं, रीजन हो गए जिससे आप खुद को एक दूसरे से अलग समझ रहे थे। पहली क्लास याद करो डाइवर्सिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन, जिसमें हमने देखा था कि भारत जैसे विशाल देश में जहां अलग अलग संस्कृति, अलग अलग तरीके, अलग अलग समुदाय, अलग धर्म, त्यौहार मनाने वाले लोग हैं, ऐसे में इतनी विविधता है, लेकिन फिर भी हमारे संविधान, जो हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वह कमिटेड है, वह प्रतिबद्ध है कि हम क्या करेंगे, इस डाइवर्सिटी, जो ये डाइवर्जन, जो ये कल्चर है, हम इसको प्रोटेक्ट करेंगे और हम इक्वल सबको राइट देंगे। इसके लिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन काफी सारे प्रोविजन करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है बच्चों की अलग अलग चूंकि वे भाषा बोल रहे थे, उनका धर्म अलग था, और देखो भाषा अगर हम इंडिया के परिप्रेक्ष्य में देखें ना बच्चों, तो सबसे ज्यादा आपको दो तरह का जो एक डिस्क्रिमिनेशन है वह मिलता है दो आधारों पर। एक तो है आपका रिलीजन को लेकर, ठीक है, एक तो क्या है, एक तो आप रिलीजन बेस्ड हो जाते हैं और दूसरा है कास्ट।
रिलीजन एंड कास्ट, ठीक है। तो आप ये दो तरीके से ज़्यादा बायस जो होते हैं और सोसाइटी में भी आपको जो मार्जिन पर लोग मिलते हैं, आप कहीं ना कहीं धर्म एंड जाति के आधार पर इनको साइड कर रहे हैं। तो देखो बेसिकली बच्चों ये जो समुदाय है ये कैसा है, गरीब है, ठीक है। ये जो समुदाय है ये समाज में साइड पे अगर है तो चूंकि ये जो समुदाय है ये गरीब है, इसके पास वैसे रिसोर्सेज नहीं है जो इस पे, अभी हम इसकी भी बात करेंगे, ठीक है। तो ये क्योंकि ये डिफरेंट लैंग्वेज बोल रहे हैं, ठीक है, अलग अलग कस्टम्स है, धर्म अलग है, कास्ट अलग है, और ये गरीब है, और साथ ही इनका जो स्टेटस है ना समाज में, इनको लो लो स्टेटस इनको देखा जाता है, ठीक है, लो सोशल स्टेटस कहें कि समाज में इनका स्टेटस क्या ही होता है। आप सोचो कि आप एक गरीब को अगर वो आपके घर आता है या फिर कहीं समाज में, तो आप उसको कितना सम्मान देंगे, आप उसको कम सम्मान देंगे, है ना, खुद से कम सम्मान देंगे अगर आपका स्टेटस सोसाइटी में ठीक ठाक है तो। तो यहाँ पर चूंकि ये गरीब है, ये जो वर्ग है ये गरीब है, तो इसका क्या है, सोश, सोशल जो स्टेटस है, समाज में जो प्रतिष्ठा है वह कम है। और साथ ही साथ देखो कि क्योंकि इसको एक्सेस नहीं है बहुत सारे रिसोर्सेज का, ठीक है, considered to be a low social status, status and not not having access to resources and opportunity. इसको ना तो संसाधन उतने मिले हैं, मार्जिन है भाई, कहाँ से संसाधन, पूरा पेज थोड़ी दे दोगे आप मार्जिन को, और ना ही बच्चों इतने अवसर मिले हैं कि ये अपनी स्थिति है वह सुधार सके, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर इस ग्रुप की बात कर ली। अब देखो, अब दूसरी जो हमारी चर्चा है, अभी हम किस ग्रुप की करते हैं बच्चों, ये अब आपका जो बाकी बचा हुआ वाला हिस्सा है, ठीक है। तो देखो कि यहाँ पर power and dominant, powerful powerful and dominant communities है। अच्छा, एक बात ये देखो कि ये समुदाय अगर बच्चों पावरफुल है, ज़्यादा ताकतवर है, संख्या में ज़्यादा है, मेजोरिटी जो है वह इसकी ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं सरकार और जो समाज है वह इनके अकॉर्डिंगली इन्फ्लुएंस हो जाएगा, इनके प्रभाव में आएगा नहीं आएगा, इनका प्रभाव थोड़ी होने वाला है। प्रभाव किसका होगा, जो नंबर ऑफ जो पीपल्स है वह ज़्यादा है, कम्युनिटी में जिसमें संख्या ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये पावरफुल एंड डोमिनेंट ग्रुप है, और साथ ही साथ क्या है, इस ग्रुप के पास सोसाइटी में याद रखना कि ये जो ग्रुप, ये जो कम्युनिटी है ना, ये पावरफुल है, डोमिनेंट है, और यहाँ पर इसका जो स्टेटस है वह ठीक ठाक है समाज में, ठीक है, समाज में स्टेटस ठीक ठाक है। साथ ही आप देखेंगे कि सोसाइटी में भाई जो अच्छी ज़मीन है, ठीक है, भूमि की बात करें ये भी इनके पास है।
ये वेल्थी है, ये जो वर्ग है वह क्या है, वेल्थी है, धन दौलत इसके पास काफी है, एजुकेटेड है। अब देखो एक और हथियार मिल गया, एजुकेटेड है, पॉलिटिकली पावरफुल है, पॉलिटिकली पावरफुल है, ठीक है। तो बच्चों अगर मान लो ये इस तरह की नीतियां बनाएंगे तो ये अपने लिए बनाएंगे या फिर इस समुदाय के लिए बना रहे हैं? डेफिनेटली ये अपने लिए बनाएंगे। हो सकता है बहुत सारी ऐसी नीतियां भी बना दें जिससे कि इनको नुकसान हो, ज्यादातर संसाधन इसी ग्रुप के पास है, इसी वर्ग के पास है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि इस तरफ वाला ये जो हिस्सा है ये धीरे धीरे और गरीब होता जा रहा है, नीतियों का इसको इसको उतना लाभ, उतना बेनिफिट नहीं मिल रहा है जितना कि इस तरफ वाले वर्ग को मिल रहा है। तो इससे क्या होगा कि समाज में असमानता पैदा होगी और सरकार क्या करेगी फिर बाद में, फिर इसी ग्रुप को जो साइड में ढकेल दिया गया था, ठीक है, अब इतना तो आप समझ गए। अब देखो साइड में जो ढकेला गया था वो कौन था? एस सी एस टी, ठीक है, आदिवासी, हम यहाँ पर वुमेन भी ले सकते हैं, और इसके अलावा आदिवासी हो गए, S C S T, women and हम मुस्लिम कम्युनिटी की भी बात करेंगे, है ना। सो हम यहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी भी, तो ये जो ग्रुप है ये हमें एनसीईआरटी में पढ़ना है, ठीक है। ये जो ग्रुप है कि आखिर अब देखो आपके मेंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में क्वेश्चन आएगा अगर कि जो सरकार है वह बाकी कम्युनिटी के लिए, आप जब सुनते हैं ना समावेशी विकास, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की आप जब बात करते हैं तो ये डेवलपमेंट क्या है बच्चों कि समाज के सभी वर्गों को इसका लाभ मिलना चाहिए। तो सरकार इसके लिए क्या प्रयास कर रही है, आपके लिए मेंस का क्वेश्चन हो गया, आपको मेंस का क्वेश्चन हो गया। तो ठीक वैसे ही आपको सरकार ने जैसे मान लो वुमेन्स के लिए एजुकेशन के लिए कोई नीति, कोई पॉलिसी कुछ लेकर आया, एक्ट लेकर आया, उसको लिख दिया। एस सी एस टी के लिए जो इकोनॉमिकली एंड बाकी डेवलपमेंट के लिए, एजुकेशन के लिए अगर कोई पॉलिसी आ रही है, ठीक है, कोई योजना है जिससे इनको लाभ मिल रहा है, जैसे आप देखो एलपीजी की अगर हम बात करें तो समाज का ये तबका काफी उससे लाभ उठाया है ना, एलपीजी की बात करें या फिर और भी काफी सारे ऐसी योजनाएं आई जो कि इस वर्ग के लिए आई। तो जैसे हम मुस्लिम कम्युनिटीज की बात करें तो गवर्नमेंट ऐसे रिलीजन को आ, आ, किसी स्पेशल भी काफी सारी ऐसी नीतियां हैं जो लेकर आती है ताकि इस ग्रुप का जो बच्चा है वह पढ़े और इन्हें भी वही इकोनॉमिक एंड सोशियो डेवलपमेंट का बेनिफिट मिल सके जो इस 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 पे आ, बाकी हिस्से को मिल रहा है, सोसाइटी के इस हिस्से को मिल रहा है, ठीक है। ये पेज नहीं, अब इसको सोसाइटी से समझो, अभी तक ये पेज से समझा रही थी, अब सोसाइटी से समझो, ठीक है। अब हम कनेक्ट करते हैं बच्चों कि ये वाला जो सोसाइटी का ऐसा हिस्सा जिसे साइड में ढकेल दिया गया जो कि क्या था, S C S T, women, Adivasi and Muslim, and ये बाकी हिस्सा था जिसने जिसके पास भूमि संपदा, धन संपदा, एजुकेशन सब कुछ थी और ये अनएजुकेटेड है अगर, तो बच्चों ये जो समुदाय है ना इसका लो स्टेटस है, सोशल जो स्टेटस है वह काफी लो है, ठीक है, इसके पास वो बेनिफिट नहीं है जो इस वाले वर्ग के पास है। और यहाँ पर ये जो दो चैप्टर है ये आपको यही बताते हैं कि हाशिएकरण आखिर है क्या। I think आप समझ गए होंगे, भले ही आप चीजों को लिख ना पाए, है ना, लिखने के लिए तो भाई बहुत मेहनत।
तो यहाँ पर क्या है कि हाशिएकरण जो है वह आपका ये वाला येलो वाला एरिया हो गया, ठीक है, समझ गए। तो अब देखो, अगर मान लो नीतियां बनती हैं, ठीक है, और इनको लाभ नहीं मिल पा रहा है, तो ये जो हाशिएकरण का दायरा है वह केवल एक पक्षी है क्या, केवल कोई ऐसी एक ही, क्या केवल राजनीतिक पक्ष है या फिर बाकी भी पक्ष है? तो सोशियो, कल्चर, एजुकेशनल, पॉलिटिकल, हर एक पक्ष से जो हाशिएकरण है वो इससे प्रभावित हो रहा है, ठीक है। हाशिएकरण that means जो ऐसे वर्ग हैं जो कि शामिल नहीं है हमारे समाज की मुख्य धारा में। अब देखो, मैं आपको ना एक मेंस का क्वेश्चन दे रही हूँ। अच्छा, सब मेंस का क्वेश्चन सबसे आगे लिख देती हूँ, जब साइड हो रही हूँ आप प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। चलिए, I hope आप सभी लिख लेंगे। तो मेंस के लिए एक टॉपिक है आपका होमवर्क। होमवर्क ज़रूर किया करो बच्चों, ज़रूर किया करो, ठीक है। मेंस का टॉपिक है आपके लिए equality is a value and right. Equality is a value and right, समानता मूल्य भी है और अधिकार भी है ना, ना क्वेश्चन मार्क ना कुछ, बस इसको आपको लगभग आप 250 वर्ड में लिखिएगा। ये ऐसे भी हो सकता है, आप इसे एज ऐसे भी लिख सकते हैं 500 या 1000 शब्दों में। तो समानता क्या है, मूल्य भी है और अधिकार भी। आप इसमें तो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में चीज़ें हैं, आप उनको लिख सकते हैं। समानता मूल्य भी है और अधिकार भी, ठीक है। ये आपका मेंस का आपका एक टॉपिक हो गया। देखो, डेली डेली लिखोगे ना तो आप सीखोगे बच्चों, बिना प्रैक्टिस के तो आज तक किसी ने कुछ नहीं कर पाया, ठीक है, बिना प्रैक्टिस के किसी ने कुछ भी नहीं कर पाया। तो जब तक आप उस चीज़ का अभ्यास नहीं करोगे, बार बार उसको लिखने की कोशिश नहीं करोगे, तब तक आप कैसे जो है आप सोचोगे कि भाई हमें एक दिन में, कभी भी आंसर राइटिंग जो है वह वन नाइट आने वाली चीज़ नहीं है। आप सोचेंगे कि भाई आपको एक ही दिन में आ गया सब कुछ, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये सारी जो चीज़ें हैं वो याद रखना है और कोशिश करनी है कि आप जो आंसर राइटिंग की जो एक कंटिन्यूटी है ना वो बना रखें। जैसे डेली आपको, अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रीलिम्स क्लियर हो यूपीएससी में, तो आपको एमसीक्यूज जो है वह लगाते रहने लगाते रहने।
ठीक है। और अगर आप ये सोचो कि नहीं मेंस की जो तैयारी मैंने मैंने एक साइड रख दी है और केवल मैं प्रीलिम्स के लिए पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि आप देखेंगे कि बहुत सारे आपके ऐसे मेंस के टॉपिक्स हैं जहां से यूपीएससी प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछता है, लेकिन आपके वो पीटी में मेंशन नहीं, लेकिन वहां से क्वेश्चन जो है वह आते हैं। तो आपका दायित्व यही बनता है कि आप मेंस की तैयारी के साथ साथ प्रीलिम्स की तैयारी करें। हाँ, लास्ट में ऐसा जरूर हो सकता है कि आप लास्ट में वन और टू और थ्री जो अगर आपको लग रहा है कि ज्यादा वीक है और ठीक तरीके से नहीं, हम एकदम फैक्ट ओरिएंटेड होके या फिर प्रीलिम्स फोकस्ड होके डेडिकेटेड होके आपने नहीं पढ़ा, तो लास्ट के आप थ्री जो मंथ्स है वह दे सकते हैं अपने प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेड बच्चों। वरना आपको मेन्स की तैयारी के साथ साथ ही करना है, आपको ऐसे राइटिंग भी करनी है। ऐसे क्या है, बस एक लंबा आंसर और उसका थोड़ा सा जो क्वालिटी है चीजें वो बदल जाती है। आप शुरुआत से ये मत सोचो कि मुझे साढ़े बारह में से बारह नंबर मिल जाएंगे। आपको पता होगा कि यूपीएससी में जो टॉप करने वाला जो टॉपर भी है वो 50% मार्क्स पर है, 50% मार्क्स पर। बारह में से बारह लाना पॉसिबल नहीं है और ना हमें उतना लाना है, ठीक है। तो इवन आपको एक एवरेज आंसर, एक अच्छा आंसर लिखने के लिए बच्चों शुरुआत तो कहीं ना कहीं से, आप ये सोचो कि आप एकदम बेस्ट आंसर शुरू से लिखने लग जाओ, पॉसिबल ही नहीं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा अच्छा मत लिखो, बस लिखना शुरू करो, सिर्फ वो आदत डालो, ठीक है, आदत डालो। आप देखोगे कि जब आप 10, 20, 50 आंसर लिख लोगे तो जो आपका नेक्स्ट एक एकवा आंसर होगा उसकी क्वालिटी जो होगी वो बाकी सबसे बहुत ही सुपर, ठीक है। तो ये सारा क्या है, प्रैक्टिस जो है वह हमें परफेक्ट बनाती है। तो ये देखो हमने हाशियाकरण की बात की और हमने एक होमवर्क देखा कि आपको इसमें लिखना है कि इसमें जैसे आपने कॉन्स्टिट्यूशन के लिए जो मूल्य है वो लिख लिए कि भाई समानता कैसे है, हमारी प्रस्तावना में भी समानता की बात की गई है, ठीक है। इसके अलावा आप फंडामेंटल राइट में इक्वालिटी की बात करते हैं, ये मूल्य कैसे है एक समाज के लिए। आप डॉक्टर अंबेडकर का जो कोट है वह भी इससे लिख सकते हैं। अगर आप ऐसे में इस टॉपिक को लिखना चाहें तो आप डॉक्टर अंबेडकर का जो कोट है कोट है वह क्या है कि इक्वालिटी जो है वह जस्टिस के लिए प्री कंडीशन, ठीक है, वहां से भी चीज़ों की जो शुरुआत है वह कर सकते हैं। तो देखो अभी तक हमने ये समझा कि भाई समाज में जो हाशिएकरण है वह क्या है कि समाज के पूरे सोसाइटी में जो साइड में जिन लोगों को ढकेल दिया गया, जिन्हें रिसोर्सेज कम दिए गए, जिन्हें लाभ कम दिया गया, जिनके बच्चों को एजुकेशन कम मिली है, वो ऐसे लोगों के लिए प्रयास करना और ऐसे लोगों से निपटने को उपाय। और हम इसमें सबसे पहला जो है वह हम आदिवासियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और पॉलिटिकल अगर हम देखें कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ इसके क्या प्रोविजन है उस पर चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो देखो कि आदिवासी आखिर हैं कौन। तीन बातें हमें इसमें पढ़नी है अंडरस्टैंडिंग marginalisation में। अंडरस्टैंडिंग marginalisation, सबसे फर्स्ट हु इज आदिवासी।
Who is आदिवासी, ठीक है, सबसे फर्स्ट हम इसे ही। तो देखो बच्चों, आदिवासी मतलब कौन? आदिवासी ये जो वर्ड है, क्या हमारे संविधान में आदिवासी जो शब्द है, है ना, या फिर एसटी की अगर हम बात करें, क्या इसे डिफाइन किया गया है या फिर केवल वो प्रोसेस या वो कंडीशंस डिफाइन की गई? ये बातें आपको याद रखना है कि कहीं पर भी जो ये शब्द है उसको परिभाषित नहीं किया। हाँ, लेकिन हाँ, आर्टिकल 342 है, 366 है, कुछ में प्रोविजन जो है वह इनके बारे में जरूर किए गए, जिसे हम आगे समझेंगे। तो हु इज आदिवासी की जब हम बात करते हैं बच्चों कि ये क्या है, आदिवासी का मतलब होता है, इसका मतलब होता है मूल निवासी। इसका मतलब क्या होता है? मूल निवासी, ओरिजिनल इनहेबिटेंट, ठीक है, जो मूल रूप से किसी जगह पर रह रहे हों उसे आदिवासी कहा। और शुरुआत में आप देखेंगे कि भाई जंगलों में जो है वह लोग रह रहे हैं प्रकृति के साथ, ठीक है, उनका संरक्षण करते हुए, प्रकृति के साथ एक संतुलन बनाते हुए लोग रह रहे हैं और उन्हें ही क्या कहा जा रहा है, आदिवासी कहा जा रहा है, ठीक है, आदिवासी उन्हें ही कहा जा रहा है जो कि किसी एक जगह के क्या है बच्चों, मूल निवासी है, ठीक है। तो आदिवासी के लिए टर्म क्या यूज हुआ? आदिवासी के लिए टर्म जो यूज हुआ ओरिजिनल इनहेबिटेंट। या फिर देखो कि अभी वर्तमान में आदिवासी जो है वह एसटीज को भी कहा जाता है, तो शेड्यूल ट्राइब्स हैं, ठीक है, जो एसटीज है, जो शेड्यूल ट्राइब्स है, इन्हें भी आदिवासी कह दिया जाता है। ट्राइबल्स आर ऑल्सो, ट्राइबल्स जो जनजातियां हैं, ठीक है, जो जनजातियां हो गई, tribals are also referred to as adivasi. जो ट्राइबल्स है, जो जनजातियां हैं ना, इन्हें भी आदिवासी रेफर किया जा रहा है, इन्हें भी बोला जा रहा है। इसके बाद देखो कि आगे है कि अगर हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, ये सारी बातें आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलेगी, लेकिन हमें पढ़ना है, है ना, तो ये आपका होमवर्क भी रहेगा कि आप इन दोनों आर्टिकल्स को भी ठीक से याद रखें। अगर बच्चों हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो देखो आर्टिकल 366, आर्टिकल 366 एंड आर्टिकल 242, ठीक है, ये दोनों जो आर्टिकल्स हैं, जो अनुच्छेद है, ये आर्टिकल्स क्या करते हैं, प्रोविजन करते हैं और एसटीज के बारे में इन्हें में डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो देखो 366 में क्या किया गया है, डिफाइन एसटी, लेकिन इसमें बच्चों जो डेफिनेशन दी गई है इसमें ये कहा है कि अगर आपको एसटीज के बारे में जानना है तो आप क्या करो, आर्टिकल 342 पढ़ लो। और 342 कहता है कि एसटी वो होंगे जो कि राष्ट्रपति के द्वारा किसी समय किसी क्षेत्र में निर्दिष्ट किए जा रहे हैं, राज्यपाल के द्वारा निर्दिष्ट किए जा रहे हैं, वो जो है वह एसटी हो गए। और यहाँ से यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि कोई भी जनजाति जो है वह एसटी होगी नहीं होगी, अनुसूचित होगी नहीं होगी, ठीक है, शेड्यूल्ड होगी नहीं होगी, इसका डिसीजन कौन करेगा, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आर्टिकल 342 क्या कहता है कि प्रेसिडेंट जो है वह निर्दिष्ट करेंगे इस बात को, जो हमारे राष्ट्रपति हैं वो ये बताएंगे कि आखिर आदिवासी या फिर जो एसटी जो ट्राइबल्स हैं वह कौन होगा, कौन सा ग्रुप होगा। देखो बच्चों फॉर एग्जाम्पल मैं एक करंट अफेयर इससे जोड़ती हूँ, ठीक है, एक करंट अफेयर भी आपको याद रखना है, और एक क्वेश्चन आई थिंक 13 या 14 में सेम नेचर का पूछा भी था यूपीएससी ने। याद रखो कि देखो करंट, देखो करंट अफेयर, क्योंकि हमें केवल एनसीईआरटी नहीं पढ़ना है, है ना। तो ये है बच्चों सितंबर 2022 का करंट अफेयर, अभी जस्ट लेटेस्ट एकदम, ठीक है। सितंबर 2022 में क्या हुआ है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ जो ट्राइब्स थी जो काफ़ी समय से डिमांड कर रही थी कि हमें शेड्यूल किया जाए, और यहाँ पर ये शेड्यूल अगर ट्राइब्स हो जाती है ना तो उनको कुछ बेनिफिट मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने कहा कि ये जो नीलगिरी हिल्स में या फिर नियामगिरी जो हिल्स है, ठीक है, ओडिशा के कालाहांडी में, वहां पर जो डोंगरिया गोंड जो जनजाति है, जो ट्राइब है, इन्हें अधिसूचित किया जाता है और उन्हें ये लाभ इस योजना का दिया जा रहा है। तो अगर गवर्नमेंट जब तक आपको नोटिफाई नहीं कर रही है, गवर्नमेंट जब तक आपको शेड्यूल नहीं कर रही किसी लिस्ट में, तो गवर्नमेंट ये कैसे कोई अधिसूचना जारी कर सकती है, कोई कैसे ऐसा नोटिफिकेशन या कोई स्कीम जारी कर सकती है कि इस कम्युनिटी को जो है वह इसका, इस योजना का, इस स्कीम का बेनिफिट दिया जाएगा। तो इसलिए लोग प्रयास करते हैं, ट्राइब्स प्रयास करती है कि उनको भी रिकॉग्नाइज किया जाए, उनका भी जो महत्व है वह समाज में हो और उनको भी जो रिसोर्सेज एंड जो इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के बेनिफिट है वह मिल सके। अब देखो बच्चों इसी में करंट अफेयर जो है सितंबर 2022 का कि गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ जो जनजातियां हैं उन्हें एसटीज में कन्वर्ट किया गया, उनको दर्जा दिया गया, काफी समय से मांग कर रही थी। तो देखो बच्चों यूपीएससी ने क्या क्वेश्चन पूछा, एक स्टार लगा दूं याद रहेगा, ठीक है। तो देखो बच्चों यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था मैच द फॉलोइंग वाला, कि एक तरफ जो है वह जनजातीय लिख दी, दूसरी तरफ जो है वह स्टेट लिख दी है, ठीक है, दूसरी तरफ जो है स्टेट लिख दी और आपको यहाँ पर मैच द फॉलोइंग टाइप से दे दिया। तो देखो सबसे फर्स्ट क्या है, लेटेस्ट जो हटीस जनजाति है, ठीक है, हटीस जो ट्राइब है, इन्हें शेड्यूल टाइप का जो दर्जा है वह दिया गया और ये कहाँ से बिलोंग करती है, हिमाचल। सेकंड है नारी कोरावन, ठीक है, नारी कोरावन या कोरावन, ये जो जनजाति है वह कहाँ की है? तमिलनाडु की। करंट अफेयर से भी सीधा क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है, स्टार लगा दिया जिस पे ध्यान रखना है। तीसरा है आपका बिरिया या बिंसिया, ठीक है, थोड़ा सा नाम आपको ऊपर नीचे मिल सकता है और ऐसा होता भी है, ठीक है। बिरजिया या फिर बिंसिया नाम, ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। फोर्थ जो है गौंड जनजाति जो कि यूपी, एंड बेट्टा कुरुबा एक जनजाति है, ठीक है, बेट्टा कुरुबा, सेम इसी को English में लिख देना, बेट्टा कुरुबा जो कि कर्नाटका की है, ठीक है, कर्नाटका की है। तो ये आपको याद रखना है, मैच द फॉलोइंग में यहाँ से क्वेश्चन बच्चों डेफिनेटली आ सकता है, ठीक है, क्योंकि लेटेस्ट ही करंट अफेयर है। तो और यहाँ से एक क्वेश्चन कहाँ से आया कि जब हम आर्टिकल्स की बात करते हैं, ठीक है, जब हम आर्टिकल्स की बात करेंगे तो 366 जो है वह एसटी को डिफाइन करेगा, लेकिन ये लिखा हुआ है इसमें कि जो तीन थ्री फोर्टी टू में, देखो एक बात सुनो, लिखा क्या है, 342 कहता है, फिर से ध्यान से सुनो, 342 कहता है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो निर्दिष्ट करेगा, वो बताएगा कि ये ये जो जनजातियां हैं वह आपकी कौन सी अनुसूचित जातियां होंगी, ठीक है, वो एसटीज होंगी, शेड्यूल्ड ट्राइब्स होंगी। और यही बात लिख दी है ऊपर 366 में, इसको कोट करते हुए कि जो आर्टिकल 352, अ, 342 कहता है वही, अ, एसटीज होंगी। ये 366 में अलग से एक बात एक बार लिख दिया कि ये चीज जो है वो वहां पर मिल जाएगी आपको, बस उसका जो संकेत है वो कर दिया, ठीक है, आगे समझ में। तो ये इसका इंपॉर्टेंस है बच्चों। आप सोचेंगे मैम यहाँ भी लिखा है, यहाँ भी लिखा, अरे भाई एक जगह प्रोसेस लिखा हुआ है, 342 जो है वह प्रक्रिया बताता है, प्रोसेस बताया कि इस इस प्रक्रिया के माध्यम से प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वह एसटीज को नोटिफाई करेगा। और आर्टिकल जो 366 इसमें डिफाइन कर दिया कि जो आर्टिकल 342 कहता है बस वही बात जो उसने कही थी, बस वही बात है, ठीक है, ये वाली बात हो गई यहाँ पर। तो यहाँ पर बच्चों हमने समझा कि आदिवासी जो है वह क्या है, ये किसी जगह पर रह रहे हो मूल निवासी, कॉन्स्टिट्यूशन में कहा उनका प्रोविजन है। इसके अलावा देखो एक और पॉइंट मैं आपको बताती हूँ कि अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमने आर्टिकल की बात कर ली और अगर अब हम हमारे जो अनुसूचियां हैं उसकी बात करें तो कौन कौन सी अनुसूची जो है वह जनजाति क्षेत्रों के जो शेड्यूल्ड, अ, जो ट्राइबल एरियाज है उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में प्रोविजन करते हैं। तो यहाँ पर दो अनुसूचियां हैं, ठीक है, एक तो है आपकी फिफ्थ शेड्यूल, पांचवी अनुसूची, ठीक है, और एक है आपका सिक्स्थ।
तो देखो बच्चों, फिफ्थ अनुसूची जो है वे कहता है कि इन चार राज्यों को छोड़कर, इन चार राज्यों को छोड़कर जो भी जनजातीय प्रदेश होंगे, ठीक है, जो भी शेड्यूल ट्राइबल जो एरिया है, ठीक है, जो भी ट्राइबल एरिया है, उनका एडमिनिस्ट्रेशन आएगा फिफ्थ में। और जिन चार राज्यों को यहाँ छोड़ा गया था उनको सिक्स में लिख दिया कि भाई जो छह राज्य है, जो चार राज्य हैं, उनका जो प्रशासन चलेगा जनजातीय एरिया का वो सिक्स के अकॉर्डिंगली चलेगा। तो देखो यहाँ पर असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। इस शॉर्ट को तभी समझ पाओगे जब क्लास देखी होगी, केवल पीडीएफ पढ़ के तो आप इसको डिकोड नहीं कर पाओगे, ए एम टी एम क्या लिखा है, ठीक है। तो क्या हो गया बच्चों, असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है। यहाँ पे जी कर देती हूँ मेघालय, अब याद करने में आसानी हो जाएगी। तो बच्चों इन चारों का जो प्रशासन चलेगा उसके बारे में प्रोविजन जो है वह आपकी छठी अनुसूची करती है। लेकिन अब जब हम पांचवी अनुसूची में कहेंगे तो कहा जाता है कि इन चारों को छोड़कर, ठीक है। तो यहाँ पर जो बाकी का एडमिनिस्ट्रेशन होगा बस इन चार राज्यों का यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। आगे बात समझ में? चलिए अब आगे हम चलते हैं। तो हमने आर्टिकल्स देख लिए, शेड्यूल की बात कर ली कि असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, इसके अलावा जो भी ऐसे क्षेत्र है उन सभी एरियाज का क्या प्रशासन होगा, क्या कंट्रोल होगा, ठीक है। चलो थोड़ा सा लिख देती हूँ ताकि आपको याद रखने में आसानी हो। तो शेड्यूल्ड एरिया है, इनका कंट्रोल एंड एडमिनिस्ट्रेशन, दो वर्ड है, ठीक है, एंड एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन माइनस कर दो इन राज्यों को, माइनस कर दो इन राज्यों को, तो इन राज्यों को कहाँ पर आएगा, सिक्स शेड्यूल में आएगा, ठीक है। और यूपीएससी ने यहाँ पर भी देखो ये क्वेश्चन पूछा था। मैं आपको वही बातें बताती हूँ बच्चों जहाँ से यूपीएससी में क्वेश्चन आते हैं। अगर आप अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ मिल जाएगी और अपकमिंग जो आप एग्जाम देंगे बच्चों डेफिनेटली आपको इससे काफ़ी फायदा होगा। चलो एक स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। अच्छा एक बात और सुनो, आपको पता है बच्चों 1931 में जो ट्राइब्स है ना उनके लिए जानते हो क्या वर्ड यूज किया जाता है, क्या वर्ड यूज किया जाता था, बहिष्कृत वर्ड, रिजेक्टेड वर्ड। लेकिन बाद में 1935 के बाद इनके लिए जो ये वर्ड है वह चेंज हो गया, ठीक है। 1935 के जो एक्ट आया था, इंडियन गवर्नमेंट भारत शासन अधिनियम, जो आपका एक्ट था 1935, उसमें इनको एसटी कहा गया था। इसके पहले इनको रिजेक्टेड या बहिष्कृत जो शब्द है वो कहा जाता था। समझ गए आप सभी, ठीक है। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अच्छा देखो, अगर हम बच्चों टोटल पॉपुलेशन की बात करें ना, कुछ आंकड़े मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद हम चलते हैं। मैं आपको कुछ आंकड़े बताती हूँ।
देखो जैसे कि हमने कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल की बात कर ली है ना, थ्री सिक्स एंड थ्री फोर्टी टू, ये दोनों आपके आर्टिकल। इसके अलावा देखो अगर हम ये देखें कि इंडिया में इनकी जो जनसंख्या है वह कितनी है अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, इसके अनुसार बच्चों आपको याद रखना है कि 23% ऑफ टोटल पॉपुलेशन, 23% ऑफ 1956 का है ये, ठीक है, याद रखना 2011 के अकॉर्डिंगली बात करेंगे। पहले 1956 का देखो, 1956 में क्या था, लगभग 23%, ठीक है, लगभग 23% जो टोटल पॉपुलेशन थी इनकी, और इस 23% का 97% जो है ना ये रूरल एरियाज में रहते थे या फिर ये फॉरेस्ट या जंगलों में रहते थे, ठीक है, ये सिटी में नहीं रहते, उनको कहा जाता था आदिवासी, जनजाति, ट्राइबल ग्रुप्स, कुछ भी कह लो। बाकी आप देखेंगे कि अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 इसमें आप देखेंगे कि 500 से ज़्यादा जो ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, जो एसटीज हैं और इंडिया में रह रही हैं। इसके अलावा देखो कि अगर मैं कुछ परसेंटेज की बात करूं तो जो मिजोरम है ना, मिजोरम में कितने परसेंट है, थोड़ा परसेंट याद रखना क्योंकि यूपीएससी जो है वह यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है कि चार राज्य आपको दे दिए और वहां से ये आपसे पूछ लिया कि इनमें जो एसटीज का परसेंटेज है वह कितना है, इस आ, इसी बात के अकॉर्डिंग आपको डिसेंडिंग या जो असेंडिंग ऑर्डर है उसमें जमाने को देखता है। तो देखो मिजोरम में जो है वह 94.4%, ठीक है, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड देखो लक्षद्वीप में भी इतना ही है लगभग, लक्षद्वीप की अगर हम बात करें यहाँ पर भी 94% जो है वह ट्राइबल ग्रुप्स हैं। अब देखो नागालैंड, नागालैंड में लगभग 86% है, सेम मेघालय में है आपका। अगर हम मेघालय की बात करें तो ये भी 86 है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर 68% है। तो ये क्या है, ये पांच कुछ ऐसे मैंने जगह बता दिए जहां पर कि ज्यादा जो एसटीज है वह रहती है, ठीक है। क्लियर हुआ इतना? चलिए देखते जाना, साथ साथ लिखना जरूर है। देखो जब तक नोट्स नहीं बनाओगे तब तक काम नहीं चलेगा आपका, ठीक है। अब देखो दो बातें और हम समझते हैं इनके बारे में। तो सोशल मार्जिनलाइज्ड क्या है ये समझ गए, रीडिंग करने की जरूरत नहीं है, आप खुद कीजिएगा बच्चों, ठीक है। अब देखो टाइप, अच्छा ये हम देख चुके हैं कि जब हम रीजंस की बात करेंगे बहुत सारे ऐसे रीजन हैं, काफ़ी सारे ऐसे रीजन हैं जिससे जो ग्रुप है कोई पर्टिकुलर वह कहाँ पर आ जाता है, एक हाशिए पर आ जाता है। और यहाँ पर क्या है, रिलीजन हो सकता है, ठीक है, इनका जो बैकग्राउंड है वो हो सकता है, इनकी लैंग्वेज हो सकती है, इनका डिफरेंट कस्टम हो सकता है, इनके ट्रेडिशंस हो सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे ऐसे कारण हैं जिससे क्या है ये मेजोरिटी में नहीं रहते। और जो मेजोरिटी है जब ये ज़्यादा रिसोर्सेज का यूज़ अपने लिए करती है, ये क्या कर रही है, ज़्यादा रिसोर्सेज का यूज़ अपने अकॉर्डिंगली कर रही है, तो ऐसे में जो माइनॉरिटीज़ है, ठीक है, इनको बेनिफिट नहीं मिलता। जो माइनॉरिटीज़ है बच्चों, इनको जो बेनिफिट मिलेगा ना वो कम मिलेगा। मेजोरिटी जो है इसको ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, रिसोर्सेज का बेनिफिट, एंड जो माइनॉरिटीज़ है इसको कम मिल रहा है। क्लियर है? तो यहाँ पर ये क्या है, काफ़ी सारे ऐसे रीजन है। चलिए अब दो बातें और हम समझते हैं कि आखिर जो आदिवासी की प्रचलित छवियां हैं वो क्या है, ठीक है, आदिवासी क्या है, ये जो टर्म है वह क्या है। लगभग 8% जो पॉपुलेशन है अभी ये ट्राइबल पीपल है, और वही हमने 1956 की जब हमने बात की थी तो 1956 में ये जो परसेंटेज है वह कितना है, देती हूँ। देखो कुछ डेटा ऐसा ज़रूर होना चाहिए जो आपको आज से 50 साल पहले का भी याद हो। जैसे कि अगर आपको ये बताना हो कि इंडिया जो है वह अभी कितनी लिटरेसी रेट है या कितने ऐसे लोग हैं जो आज साक्षर हैं। साक्षरता का मतलब क्या होता है, एक डेफिनेशन है जो UPSC ने पूछी कि सेवन प्लस ईयर के ऐसे लोग जो लिखना और पढ़ना दोनों जानते हैं, केवल लिखना लिखना नहीं, केवल पढ़ना पढ़ना नहीं है ना, जो किसी भाषा में लिख और पढ़ सकते हैं उसको एजुकेट, उसको लिटरेट माना जा रहा था, साक्षर माना जाता था, लेकिन उसमें आयु कितनी थी, सेवन प्लस, ठीक है। अगर सेवन, आजकल तो भाई बहुत एडवांस जनरेशन हो गई, अगर उसे फाइव ईयर में वो सब आ रहा है तब भी हम उसको लिटरेट में नहीं मानेंगे, ठीक है। तो देखो बच्चों, तो नाइनटीन, अच्छा मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि आप बताइए मुझे कि जब देश स्वतंत्र हुआ था उस वक्त हमारी साक्षरता कितनी थी, लिटरेसी जो रेट है वह कितनी थी। तो 8% ऑफ पॉपुलेशन की जब हम बात करेंगे ये अभी है, और 1956 में लगभग कितनी थी, 23% थी, और इस 23% का 97% जो है वह कहाँ पर रहता था, रूरल एरियाज में, फॉरेस्ट में रहता था, ठीक है। अब देखो बच्चों, हम देखेंगे कि धीरे धीरे अब देखो ये कहानी आगे बढ़ेगी। अभी तो आपने आदिवासी पढ़ा, ठीक है, कौन घोषित करेगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया घोषित करेगा। कुछ क्वेश्चन की बात की, एक करंट अफेयर हमने देख लिया, पांच जनजातियों के बारे में देखा जिन्हें हाल ही एसटीज जो है वह घोषित किया गया, ऐसे ट्राइबल कम्युनिटीज जो लंबे समय से डिमांड कर रहे थे क्योंकि उनको सरकारी योजनाओं का लाभ चाहिए था, इसलिए वो डिमांड कर रहे थे, ठीक है, उन्हें बेनिफिट मिल जाएगा। तो वो जो UPSC ने लास्ट टाइम आई थिंक 13, 14 या 18 में भी क्वेश्चन आया हुआ था, जिसमें मैच द फॉलोइंग करके दे दिया कि ये जो कम्युनिटी है ट्राइबल कम्युनिटीज वह किस स्टेट से बिलोंग करती है, सेम उसी पैटर्न में मैंने आपको वो कराया। अब आगे देखो, पता है प्रॉब्लम कब होती है, ठीक है, हम समझ गए सारी चीजें अभी तक, लेकिन जब आप हम इस इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इस आर्थिक विकास के युग में जब हम किसी को पीछे छोड़ दें, और डेवलपमेंट के नाम पर जब आप कहीं पर भाई कोई डैम बना रहे हो, कोई आप कहीं पर इंडस्ट्री जो है वह एस्टेब्लिश कर रहे हो, कहीं पर कोई रिफाइनरी लगा रहे हो, और ऐसी जगह से एक देखो जैसे आप देखेंगे कि सरदार सरोवर बांध की जब जब ऊंचाई बढ़ाई गई तब तक वहाँ के लोगों ने नदी में खड़े होकर जो है वह प्रदर्शन किया, ठीक है, कि हम बाहर ही नहीं निकलेंगे अगर इस डैम की ऊंचाई बढ़ाई गई। अब डैम की ऊंचाई बढ़ाने में क्या कॉन्सेप्ट था, अगर देखो आपने अगर पढ़ा नहीं है आप जोड़ नहीं पाओगे इस चीज को। डैम की ऊंचाई बढ़ाने में क्या कॉन्सेप्ट था बच्चों, कि कहा कि भाई अगर आप सरदार सरोवर डैम की ऊंचाई बढ़ाओगे, अब ये देखो कि डैम क्या है कि आपने पानी को बांध लिया, ठीक है, और देखो कि नदी सीधी जा रही थी, ठीक है, उसे आपसे कोई मतलब नहीं था, उसका अपना वेग था अपने अकॉर्डिंग, लेकिन आपने जब यहाँ डैम बांधा, यहाँ आगे जाना पानी रुक गया और यहाँ भरेगा तो इसका जो क्षेत्र है वो बढ़ेगा पानी का, नहीं बढ़ेगा बताओ? बढ़ेगा ना। इससे आगे खतरे और बाकी सारी चीजें होगी वो तो बात की बात है, लेकिन आप देखोगे कि नदी किनारे ही ज्यादातर जो है वह हमारी फर्टाइल लैंड है, ऐसी उपजाऊ भूमि है जिस पर कि एग्रीकल्चर किया जाता है। और अगर सबसे अच्छी, सबसे ज्यादा पता है बायोडाइवर्सिटी खत्म हो जाए, पानी के नीचे चली जाए, वो बात अलग होती है, वो नेचर की बात है। लेकिन उसके अलावा बच्चों जब इस तरह की परियोजनाएं लगती हैं ना, तो जो ये आसपास के मान लो जो सौ गांव है वो डूब में आ जाते हैं, और ऐसा कई बार आपने सुना होगा। तो ये जो यहाँ पर लोग रह रहे थे, जो यहीं के थे, उन्हें क्या किया जा रहा है, यहाँ से बाहर किया जा रहा, ठीक है, कि इनका विस्थापन किया जा रहा, और हो सकता है टाइम से वो मुआवजा जो पैसा है वो नहीं दिया जा रहा। ऐसे कई मुद्दे उठे। और सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम एक होती है इस तरह के इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जो आपके प्रोजेक्ट आप लेकर आ रहे हो, चाहे वह कोई इलेक्ट्रिसिटी, कोई डैम प्रोजेक्ट हो, कोई और प्रोजेक्ट हो, तो कोई माइनिंग प्रोजेक्ट हो, तो वहां पर भी आप क्या कर रहे हो, उस एरिया के जो लोग हैं उन्हें वहां से हटा रहे हो। और अगर उन्हें वहां से आप हटाओगे, उनकी जो आजीविका है, उनका जो लाइवलीहुड है वो प्रभावित होगा, है ना। फिर वो प्रभावित होगा तो वो क्या करेंगे, क्योंकि उन्हें कुछ नहीं आता था, वो निर्भर थे उसी आसपास के जंगल पे, वो निर्भर थे अपने लाइवलीहुड के लिए, वहीं की जो हर्बल मेडिसिन, जो वहाँ पे मेडिसिन थी, जो जड़ी बूटियां थी, उन पर निर्भर थे, जो एनिमल जो प्रोडक्ट हैं उन पर निर्भर थे। अगर आपने उनको वहां से हटा दिया, देखो किसी से आवास का अधिकार छीन लेना, किसी से उसकी जगह छीन लेना, कितनी बड़ी एक तरह से इनजस्टिस है। अब वो क्या करेगा, उसको कुछ नहीं आता, अब वो आएगा तो कहीं सिक्योरिटी की नौकरी कर रहा है, कहीं आ रहा है तो उनके घर की जो फीमेल है, ठीक है, वो किसी के यहाँ साफ सफाई का काम करे, उन्हें नहीं आ रहा ना बच्चों। अब वो सोसाइटी में अच्छे भले रह रहे थे, उन्हें वहां से हटा, उन्हें हटाया। जब वो सिटी में आए अपने, और सिटी में इतनी महंगाई थी कि वह अपने लिए घर बनाकर नहीं रह पा रहे थे। तब अगर उनका वहां से आपने ठीक तरीके से पुनर्वास नहीं कराया, रिहेबिलिटेशन नहीं कराया, तो ये किसका फेल्योर है, गवर्नमेंट का फेल्योर नहीं है। और आपसे मेंस में यही पूछा जाता है।
कनेक्ट हो पाए कि हाशिएकरण क्या था और आगे आने वाला जब आर्थिक विकास है, मान लो प्रश्न आ गया कि हाल ही में काफी सारी ऐसी आर्थिक परियोजनाएं जो है वह लागू हुई जिससे एक समाज का एक जो तबका है वो का, काफी प्रभावित हुआ, ठीक है। सरकार की ऐसी कौन सी योजना है जिससे उसे जस्टिस मिल सके। तो हाल ही के अगर आप एक दो प्रकरण जो प्रकरण हाल ही में जो केसेस हुए वो केस स्टडी बता दें कि हाल ही में सरदार सरोवर डैम की ऊंचाई बढ़ रही थी, लोगों की जो जमीन है जो फर्टाइल लैंड है और भी ज्यादा डूब जाती और इसी कारण से जो कि पुनर्वास में उनके साथ जस्टिस नहीं ना, जस्टिस नहीं हो पाता। और ऐसे में वो अगर वो सिटी में आ गए तो आप खुद सोचो वो क्या करेंगे, क्या अपने लिए आकर वहां पर गाड़ी बंगला सारी सुविधाएं कर, ना वो एजुकेटेड है, ना वो एजुकेटेड है, ना ठीक तरीके से उसकी उसके उसने अपने बच्चों को उसने अपने बच्चों को वही शिक्षा दी थी आजीविका के लिए कि ठीक है यहाँ से एनिमल प्रोडक्ट जो है ये हमें मिल रहे हैं और यहाँ से बाकी जंगल से जो चीज़ें हैं वो मिल रही हैं, ठीक तरीके से अपना रह रहे थे। लेकिन वहाँ से जब आपने उनको हटा दिया, प्रॉपर एजुकेशन नहीं है, कोई इकोनॉमिक ऐसा बैकग्राउंड नहीं है, ठीक है, वो अपना कुछ और नहीं इस्टेब्लिश कर पा रहे हैं, कोई धंधा और नहीं कर पा रहे हैं, वो तब क्या करेंगे? तब वो वहां जाके किसी के नौकर बनेंगे, किसी का सिक्योरिटी गार्ड बन रहे हैं, किसी के यहाँ उनकी जो घर की महिलाएं हैं वह झाड़ू पोछा बर्तन कर रही है। तो ऐसे में उनकी स्थिति ये जो नौकरों वाली कर दी है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, है ना, इसके लिए कौन? और जब वो मुख्य धारा में आएंगे ना बच्चों तो वो खिसकते चले जाएंगे, खिसकते चले जाएंगे। मतलब रिसोर्सेज जो है ना वो इनके लिए इतने थे पहले, फिर बाद में सिकुड़ते सिकुड़ते इतने से हो गए, वह सोसाइटी में साइड तरफ चले गए, बस हो गया वही हाशियाकरण। अब समाज, अब फिर सरकार इनके लिए प्रयास करेगी कि अब इनको फैलाओ, इनके लिए एजुकेशन दो, ये जो समाज का ये जो तबका था ना उसे आप और भी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो प्रोवाइड करो, ठीक है। उनकी जो इसकी अब कहा कि भाई एलपीजी जो गैसेज है वो जिनके पास गरीबी रेखा का परमिट है उन्हें राशन दे रहे हैं, उन्हें एलपीजी जो सिलेंडर है आप वो मुफ्त दे रहे हो, तो ये सारी योजना क्या उनके लिए बिजली का बिल माफ कर रहे हो, ठीक है। तो ये सारी योजनाएं क्या कर रही है, जो हाशिएकरण के लोग थे उनको सेंटर में लाने। जैसे आप ट्राईफेड, ट्राईफेड का फुल फॉर्म देखना और उसके काम देखना, ठीक है। ट्राईफेड आप खुद करो। पीएम वन धन योजना जो है वह क्या है, पीएम वन धन योजना ये, ठीक है। तो देखो सारी चीजें जुड़ रही ना कि कैसे भाई जब एक डेवलपमेंट हो रहा है और इस डेवलपमेंट से अभी इन सब चीजों को हम नोट करेंगे, डोंट वरी। सब सोचेंगे मैम ने कहानी सुना दी, बताया है नहीं, पॉइंट्स नहीं बताया, अभी कीवर्ड लिखेंगे। तो क्या हुआ बच्चों की सारी बस यही यही पूरी कहानी है कि जो चैप्टर है ये इन्हीं के बारे में है, है ना, कि ऐसा जो समुदाय जो कि बाकी जो मेजोरिटी थी उसने अपने रिसोर्सेज के लिए, उसने अपने डेवलपमेंट के लिए रिसोर्सेज के लिए जो पॉलिसी बनाई, जो डिस्ट्रीब्यूशन की पॉलिसी बनाई, वो अपने पास रखी। यहाँ से बस इनइक्वालिटी बढ़ती गई। और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो प्रतिबद्ध है समानता के लिए। क्यों? क्योंकि समानता मूल्य भी है और अधिकार भी है। यार मैंने आपको लिखने के लिए कि ढाई सौ नहीं, पाँच सौ नहीं, एक हजार शब्दों में लिखो।
क्योंकि समानता क्या है, मूल्य भी अधिकार भी, और हमारे फंडामेंटल राइट में राइट टू इक्वलिटी की बात की गई है कि किसी से भी धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान, इन सब के आधार पर आर्टिकल 15 कहता है ना कि भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 14 राइट टू इक्वलिटी की बात करता है, इक्वलिटी बिफोर लॉ की बात करता है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करता है। आर्टिकल 29 एंड 30 जो है वह माइनॉरिटीज के लिए, और माइनॉरिटीज में एसटी भी आ गई, उनके लिए एजुकेशन एंड कल्चर जो सेफ गार्ड है वह भी प्रोवाइड प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो देखो बच्चों, जब भी पढ़ रहे हो कॉन्स्टिट्यूशन, जब भी पढ़ रहे हो कॉन्स्टिट्यूशन से जोड़ो, करंट अफेयर से जोड़ो, कभी भी आपकी तैयारी केवल आप सोचो कि मैंने टॉपिक कंप्लीट कर लिया तो तैयारी हो गई, नहीं हुई, नहीं हुई। क्यों? केवल इस चैप्टर को पढ़ लोगे तैयारी हो जाएगी? नहीं। तो यही तो एनसीईआरटी का बेसिक, आपने बेसिक के साथ करंट अफेयर को मिक्स कर लिया और जो आ, जो आपका यूपीएससी का ट्रेंड है वो आपने उससे मिक्स कर लिया। अगर नहीं पता ट्रेंड तो कोई बात नहीं, मैं बता रही हूँ ना आपको कि भाई ये ट्रेंड होता है, अब आप समझ गए। आप थोड़ी सी रिसर्च आप करोगे तो ठीक है, है ना, सीख जाओगे उससे। समझ में आ गया? चलो अब हम आगे चलते हैं। रीजंस की देखो हम काफ़ी सारी बात कर चुके हैं कि लैंग्वेज, कस्टम, चलो छोड़ देते हैं इस बात को, बहुत पढ़ लिया, ठीक है। अब हम चलते हैं बच्चों कि आखिर एक क्वेश्चन का आंसर बताओ। पहले क्वेश्चन को पढ़ो जरा। With reference to term Adivasi, consider the following. The term Adivasi literally mean original inhabitants of land, भूमि के मूल निवासी, ये इसका शाब्दिक अर्थ। Second is, among the 75 listed particularly vulnerable tribal groups, the highest number in found in Odisha, followed by Andhra. 75 जो सूचीबद्ध रूप से एक विशेष जो कमजोर जनजाति समूह है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा ओडिशा में है और उसके बाद आंध्रा में। Adivasi are homogeneous group of population, आदिवासी जो है वह सजातीय समूह के हैं। क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताइए। तो देखो इसकी दो तीन जो बातें हैं वो हमने अभी पढ़ी नहीं है, है ना, आगे पढ़ लेंगे, कोई बात नहीं। चलिए तो देखो बच्चों, एक एक बात तो मैंने आपको पढ़ा दी, ठीक है, चलो आगे बातें पढ़ते हैं फिर उसके बाद हम इसका आंसर देखें। तो अब हम पहले थोड़ी सी एक प्रचलित छवि की बात कर लेते हैं। जब आपकी आंखों के, जब किसी ने कहा कि भाई ये आदिवासी है या आप ये कोई ट्राइबल ग्रुप है, तब आपकी आंखों के सामने कैसा वो आया, एक इमेज बन जाती है ना कि अच्छा दूरदर्शन, मतलब दूरदर्शन पे न्यूज़ देने वाली जो एंकर है वह ऐसे बैठी होगी और वही आज तक पे जो चिल्ला रही होगी वो कैसी होगी। आप सोच आप सोच लेते हो उसको कि अच्छा आज तक पे एंकरिंग हो रही और एक दूरदर्शन पे न्यूज़ आ रही है, ये लोग सोच लेते थे, ठीक है। अब लेकिन देखो बच्चों, जैसे ही आपके दिमाग में आता है कि भाई एक एलिगेंट, एक जो लंदन से पढ़ के लौटा हो वो दिखने में कैसा होगा, आपके दिमाग में छवि आ गई, ठीक है। जो ट्रेडिशनल वेयर करता हो वो ग्रुप कैसा होगा, आपके दिमाग में तुरंत छवि बन गई। ठीक वैसे ही जब आपको पता चला कि भाई आदिवासी का जैसे ही आप फिल्म में देखते हो, कोई गवर्नमेंट के प्रोग्राम में देखते हो, कोई चित्र देखते हो, तब कैसी छवि आती है आपके दिमाग में कि बस एकदम आ, कुछ पत्ता वत्ता लपेटा होगा, है ना, सर पे कुछ एक हैटो टाइप का लगा रखा होगा, मुकुट लगा रखा होगा और नाच रहे होंगे, है ना, जिंगलाला हु वाला टाइप। तो बच्चों आदिवासी क्या है कि बहुत सारे ऐसी परंपरागत छवि है कि उनकी लाइफस्टाइल क्या होगी, एकदम भड़कीले रंग बिरंगे जो कुछ भी कपड़े हैं उन्होंने डाल रखे होंगे, ठीक है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं, मतलब आपके दिमाग में एक छवि बन गई। लेकिन क्या ऐसी छवि, हाँ एक और छवि बन गई कि भाई ये बैकवर्ड होंगे, ये पिछड़े हुए होंगे, ये जो आज आज की जो विचारधारा है, आज की जो तकनीक है, इससे ये इत्तेफाक नहीं रखते होंगे, ठीक है। आज की जो प्रचलित जो चीज़ें हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, इसको ये नहीं मानेंगे, ये एजुकेशन को पसंद नहीं कर रहे हैं, ये सोसाइटी में ठीक तरीके से रहना पसंद नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये बाकी चीज़ें जो है ये अपडेट नहीं कर सकते खुद को। तो ये सारी परंपरागत जो छवि है वो आपके मन में आदिवासी हो सकता है बन गई हूँ, ठीक है। न्यू आइडियाज़ जो है वो अडेप्ट नहीं करते हैं, ये सारी बातें। चलो अब कुछ बातें जो हैं वह लिख ली जाए, क्योंकि जब लिखा हुआ होता है तो आगे हमें रिवाइज करने में काफ़ी आसानी हो जाती है, ठीक है। तो देखो आदिवासी कौन थे ये हमने समझ लिया, और अब हम इनके बारे में दो और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे फर्स्ट तो है बच्चों कि आखिर इनकी जो छवियां हैं वह क्या है, प्रचलित जो छवियां हैं, ठीक है, तो स्टीरियोटाइपिंग है वह क्या है। तो देखो इसमें क्या है कि आपने पूछ लिया कि इनके जो कस्टम है वह कैसे होंगे, कलरफुल होंगे। आपने सोच लिया कि भाई ये एकदम बस ग्रुप में खड़े होके डांस कर रहे होंगे, एक मुकुट लगाए होंगे, हेड गियर होगा। इसके अलावा आपने सोच लिया कि भाई ये केवल पुरानी धारणाओं के होंगे, ठीक है, ये आपने दिमाग में सोच लिया। अब इनके विचारों के लिए आप क्या सोच रहे हैं कि एग्जोटिक होंगे, ठीक है, प्रीमिटिव होंगे, पुराने किस्म के होंगे, बैकवर्ड होंगे, बैकवर्ड होंगे, resistance to change a new ideas, ठीक है, कोई भी न्यू आइडिया जो है वह आसानी से अपना नहीं पाएंगे। ये सारी चीज़ें सोच लिया आपने, ये हो गया इनकी प्रचलित छवियां। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है, है ना, वास्तव में क्या है बच्चों, ऐसा नहीं है। अब देखो दूसरा जो मुद्दा है, ये तो छोटा सा कॉन्सेप्ट था, अब आया है मेन कॉन्सेप्ट। मेन कॉन्सेप्ट है, और ये सबसे ज्यादा मेन यही है, आदिवासी क्या है, क्या छवि है, ये तो छोटा कॉन्सेप्ट है। सबसे बड़ी बात है कि आप जो है इस इस वर्ग की जो स्थिति, जो कंडीशन है, वह आप कॉलोनियल टाइम से, कॉलोनियल वर्ल्ड से समझो, फिर आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है वह इनकी कंडीशन क्या थी, आज कंडीशन क्या है उसको समझो, और कैसे एक आंसर राइटिंग आप कर सकते हो करंट अफेयर में गवर्नमेंट की स्कीम को मिलाकर। ये ऑल ओवर जो है वह चैप्टर का सार हुआ, ठीक है। तो देखो बच्चों क्या पढ़ना है अब हमें आगे कि आदिवासी एंड डेवलपमेंट जो है वह आखिर किस तरह से जुड़ता है।
विकास की बात करें कि जो आप आध, आधुनिक विकास है, ठीक है, उससे इन पर क्या प्रभाव पड़ा, डेवलपमेंट। आपको नहीं लगता कि विकास का जो एक इफेक्ट है, जो असर है, वह सभी वर्गों पर समान होना चाहिए? तो देखो जब आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट को पढ़ते हो ना बच्चों, समावेशी विकास तैयार करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसी से जुड़ता है। आप इसको भी एक पॉइंट बना के लिख सकते हो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब है कि समाज के सभी वर्ग, चाहे वह किसी भी तरफ हो, समाज के सभी वर्गों को समान लाभ जो है वह विकास का मिल सके, यही क्या है आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, ठीक है। तो देखो बच्चों कि जब हम विकास की बात करते हैं शुरुआत में, तो यहाँ पर जब डेवलपमेंट होना शुरू होता है तो क्या सभी को इसका समान लाभ मिला है? शुरुआत से सोचो, नहीं मिला है ना। और लेकिन देखो कि जब हम सभ्यता की बात करेंगे, सिविलाइजेशन की बात करो, यहाँ से अपनी चर्चा शुरू करते हैं कि जब हम सभ्यता की बात, सिविलाइजेशन, जब हम एम्पायर्स की बात करेंगे कि जो भी साम्राज्य खड़े हुए, UPSC हिंदी पर मैं आपके साथ हिस्ट्री सब्जेक्ट के साथ आने वाली हूँ, ठीक है। और उसमें हम देखेंगे कि जब आपके जनपद महाजनपद बन जो है वह बनने लगते हैं, ठीक है, महाजनपद मतलब ऐसे राज्य जो कि मुख्य हो गए थे, जिसमें कि मगध एक बहुत इंपॉर्टेंट, और अगर जो मगध है वह इम्पोर्टेंट रूप में सामने आया, उसके पीछे कारण था कि उसके पास फॉरेस्ट, ठीक है, उसके पास फॉरेस्ट रिसोर्सेज में और जो अयस्क थे, जो लौह अयस्क थे, वो सारे चीज़ें मिले, तो जो जंगली जानवर थे वो मिले, जिसे पालतू बनाया, हाथी घोड़े, है ना। तो यहाँ से वो जो राज्य है, जो राष्ट्र है, वो जनपद महाजनपद वो काफ़ी फेमस हुआ और काफ़ी शक्तिशाली हो गया। तो बच्चों सिविलाइजेशन की अगर हम बात करेंगे तो जो एम्पायर्स थे, जो साम्राज्य बने, ये किस पर निर्भर थे? ये जंगलों पर निर्भर थे। और जंगलों में कौन थे? आदिवासी थे, ठीक है। जंगलों से इनको क्या मिला? जंगलों से इन्हें अयस्क मिला, मेटल मिला, ठीक है, सोना, चांदी, तांबा, लोहा, इन सभी का जो अयस्क है वह मिला, लकड़ी मिली, इमारती लकड़ी, जलाऊ लकड़ी, ठीक है, जिससे इनके महल बनाए गए, जिससे इन्हें बाकी सारी जो चीज़ें हैं वह मिली। तो ये सारी चीज़ें इनको यहाँ से मिल गई। यहाँ पर जो लोग थे, देखो जड़ी बूटियाँ मिली, ठीक है, और भी इसके अलावा जो एनिमल प्रोडक्ट है वो सब मिले। तो यहाँ से जो आदिवासी है उन्हें कहीं ना कहीं तो परेशानी होने लगी होगी। अब देखो नाइनटीन्थ सेंचुरी की बात करें, नाइनटीन्थ सेंचुरी में बच्चों क्या हुआ कि जो आदिवासी थे, ठीक है, आदिवासियों के पास क्या था, बहुत ज़्यादा नॉलेज था।
नाइनटीन सेंचुरी तक इनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज था, ठीक है, जड़ी बूटियों का हो या फिर जंगल का हो, किस तरीके से किस अयस्क का यूज़ करना है, ठीक है, जो भी वहाँ पर खनिज संसाधन मिल रहे हैं, रिसोर्सेज है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज है, उनका यूज़ कैसे करना है, जो हर्बल मेडिसिन है उनका यूज़ कैसे करना है, इनके पास बहुत सारा जो नॉलेज है वह था, ठीक है। नॉलेज के अलावा बच्चों सबसे अच्छी बात थी कि नाइनटीन सेंचुरी तक इनके पास कंट्रोल भी था, इनके पास कंट्रोल भी था, उन्हें इस जगह से भगाने वाला कोई नहीं था। लेकिन अब आ गए अंग्रेज, ठीक है। तो नाइनटीन की अगर हम बात करें कि मिडिल के आसपास जब अंग्रेजों का ठीक तरीके से जो शासन है वह भारत में स्थापित होने लगा, तो इसके बाद ये जो ग्रुप था ना बच्चों, ये ग्रुप कैसे हो गया, पावरलेस हो गया, ठीक है। अगर हम कॉलोनियल टाइप की बात करें, जो कॉलोनियल जो आपका औपनिवेशिक शासन था, कॉलोनियल वर्ल्ड की बात करेंगे बच्चों, तब ये जो आदिवासी ग्रुप था ये पावरलेस हो गया, ठीक है। इसकी जो शक्ति है वह खत्म हो गई, इसका जो कंट्रोल है ये खत्म हो गया, ठीक है। क्योंकि आप देखो ये क्या कर रहे हैं, ये एग्रीकल्चर जान रहे हैं, एग्रीकल्चर में भी कौन सा जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का प्रकार है, स्थानांतरित कृषि। अब अंग्रेजों को तो चाहिए था कि भाई अगर आप एक जगह रुक के कृषि करोगे तो हम आपसे महालवाड़ी या कोई भी प्रथा के अंतर्गत हम आपसे पैसा वसूल लेंगे, हम आपसे राजस्व ले लेंगे। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा उस समय राजस्व का जो एक भाग था वो आपका किससे आता था, भूमि राजस्व, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ बच्चों कि जब हम कॉलोनियल वर्ल्ड की बात करेंगे, इस समय ये जो ग्रुप है वह कैसे हो गया, पावर, ठीक है, पावरलेस हो गया। ये जो है वह साइड चलता गया, चलाता गया, अपनी जगह से इसको हटा दिया गया। वही बात याद कर लो कि इनको लाइवलीहुड, इनकी आजीविका से वंचित कर दिया। अब इन्हें कुछ और काम नहीं आ रहा था, इनको जाके अफ्रीका के बागानों में काम करना पड़ा, इनको जाकर चाय के बागानों में काम करना पड़ा, इनको ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत और भी चाकरी का जो काम है वह करना पड़ा। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई कि आपने जो अच्छे तरीके से जो अपने सम्मान के साथ अपनी जगह पर रह रहा था उसको वहां से हटा दिया, आपने उसको विस्थापित कर दिया, वहां से भगा दिया। और कमाल की बात यह है कि जब ये लोग फिर जंगलों में घुसे तब इनको क्या कहा था, इनक्रोचर कहा गया, जब इनको घुसपैठिया कहा गया, ठीक है, क्या कहा गया, घुसपैठिया कहा गया। तो ये बात आपको याद रखनी है। अब देखो बच्चों इसके आगे कि जब डेवलपमेंट हुआ, चलो कुछ और बातें यहीं लिख, तो यहाँ पर देखो ये जो हमारा ट्राइबल ग्रुप, ट्राइबल ग्रुप, इसको मेन काम क्या आ रहा था बच्चों, हंटिंग का, है ना, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का, ये सब काम इस पर रोका गया। और इसके बाद जब पास्ट अगर हम 200 इयर्स की बात करें, 200 साल पहले की बात करें पास्ट, तो यहाँ पर क्या था बच्चों कि जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट शुरू, देखो जब भी आपको कोई कहानी लिखनी हो ना, वो बहुत पीछे जाकर लिखी जाती है। अगर आप सोचो आर्थिक विकास आज की बात कर लो, आपके अभी 2000 में क्या हुआ या फिर इसके आसपास के, सीधे यहाँ से बात नहीं करनी, आपको बात कहाँ से उठानी है कि भाई प्राचीन काल में ऐसा हुआ, ठीक है, एक लाइन वहाँ आपने वहाँ की लिख ली। उसके बाद आप लिखेंगे कि भाई जब अंग्रेज आते प्री कॉलोनियल वर्ल्ड में क्या था, 200 साल पहले जो है वह कैसे जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट शुरू हुआ और आज जो है वह क्या है और सरकार अब जो है वह क्या कर रही है, कुछ फैक्ट, बहुत बढ़िया आंसर लिखा जा सकता है। तो इकोनॉमिक देखो जितना पढ़ोगे ना उतना ही लिखना सीखोगे। मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी कि आपको वन नाइट जो ये स्किल है वह डेवलप हो जाएगी। आंसर राइटिंग बच्चों वही है कि आपको आईएएस बना भी सकती है और आईएएस आप नहीं भी बन पाओगे क्योंकि आपको आंसर राइटिंग नहीं आती। दोनों आंसर राइटिंग बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट, बिना उसके आपका कोई ठिकाना नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज। तो आपको जो आपका मेंस एग्जाम होता है वह एग्जाम ही आपका यही देखता है कि भाई आप जब आप नहीं जा रहा, आपकी कॉपी जा रही है, भाई आपके रिप्रेजेंटेटिव है इस डेमोक्रेसी में यूपीएससी के, है ना। तो यहाँ आपको याद रखना है कि आपको कैसे आंसर राइटिंग का तरीका जो है वह शुरू करना है। तो जब आएगा तभी तो लिख पाओगे, पढ़ तो फिर भी आप लेते हैं लेकिन लिख क्योंकि याद ही नहीं है, कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है, कैसे जोड़ोगे चीज़ों को। और अगर दो कॉन्सेप्ट भी क्लियर है तो अपने आप आप लिखो। अब अगर आपसे ये कह दिया जाए आज के बाद कि आप अब जो हाशियाकरण है और जो आदिवासी, इस पर भी लिख पाओगे, पचास शब्द नहीं लिख पाओगे। अगर लिख पाओगे तो कमेंट करके बताना कि हाँ मैम आपकी क्लास करने के बाद मेंस आंसर राइटिंग जो है वह आने लगी है, ठीक है। तो चलो, तो देखो बच्चों इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है यह होता है और इसके बाद क्या हुआ, जो इकोनॉमिक चेंजेस हुए, जो फॉरेस्ट पॉलिसी बन गई, ये पॉलिसीज ऐसी बनी इनको भगाने की पॉलिसीज है ना। जो पॉलिटिकल फोर्स हुआ, तो अगर हम यहाँ पर पॉलिटिकल फोर्स की बात करें, जो राजनीति का जो दबाव था, क्योंकि अब इन्हें लाभ में लेना था ना, इन्हें यूज करना था उस फॉरेस्ट का, उस जगह का, तो यहाँ से जो आदिवासी थे बच्चों, अब क्या हो गया, इसका वहां से माइग्रेट, इनको वहां से माइग्रेट कर दिया गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम उड़ीसा के कालाहांडी की बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल किसकी बात करते हैं, ओडिशा के कालाहांडी, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बच्चों उड़ीसा के कालाहांडी की अगर हम बात करें, नियामगिरी हिल्स, ठीक है, नियामगिरी हिल्स याद रखो। नियामगिरी जो हिल्स है बच्चों, यहाँ पर एल्यूमिनियम अयस्क पाया जाता है और यहाँ पर एल्यूमिनियम के लिए एक जो कंपनी है वह यहाँ पर अपनी जो फैक्ट्री है, इंडस्ट्री जो है वह इस्टेब्लिश करती है। और यहाँ पर जो लोग रह रहे थे जिनका नाम क्या है, डोंगरिया कोट जो कम्युनिटी है यहाँ पर रह रही थी, वे इसका विरोध करते हैं क्योंकि अगर यहाँ पर इसको स्थापित कर दिया तो इनका विस्थापन हो जाएगा, इनको यहाँ से माइग्रेट करना। तो जो वो जिस जगह पे रह रहे हैं, आप, आप जहाँ खड़े हो, आपका जहाँ घर है, कोई आपका घर गिरा के ये कहे कि इसके नीचे से जो है वह हमें माइनिंग करनी है या फिर इसके नीचे के रिसोर्सेज हमें चाहिए, आप सोचिए ना, इनजस्टिस है नहीं है। तो क्या इस, अब देखो, अब दूसरा तरीका देखो कि अगर आप दोनों पक्ष देखना है आपको, कि अगर मान लो आपने कोई नेशनल पार्क या गवर्नमेंट के द्वारा कोई वाइल्ड लाइफ जो सेंचुरी है उसकी घोषणा कर दी गई, और ये भी कहा गया कि नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है उसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस चूंकि ना हो तो जो लोग यहाँ रह रहे हैं वो यहाँ से शिफ्ट होकर यहाँ रहने लगे। अब आपने तो उन्हें फिर से वहां से वंचित कर दिया ना, लेकिन अब आपको वो भी घोषित करना है, वो भी आपको चाहिए कि भाई आप ठीक है, आप जानवरों के लिए सोच रहे हैं या फिर आप उस एरिया के लिए सोच रहे हैं, चीज़ें पहले से ज़्यादा सिस्टमेटिक हो रही हैं। नेशनल पार्क आपने घोषित कर दिया, उसके अंतर्गत कितनी ज़मीन आई, कितने रिसोर्सेज आए, वो सारे रिसोर्सेज, वो सारी ज़मीन अब अगर सरकार ने कहा कि ठीक है ये सब रिजर्व्ड है, यहाँ पर किसी व्यक्ति का आवागमन नहीं होगा, सिंगल पर्सन भी यहाँ नहीं जाएगा, जो लोग वहाँ रह रहे थे आपने उन्हें वहाँ से भगा दिया। अब तो क्या वर्तमान में ऐसी आवश्यकता नहीं है कि हम उस डेवलपमेंट को और ये जो मार्जिनलाइज्ड हम जिसको कर रहे हैं, जो हम वहाँ से ट्राइबल्स ग्रुप हटा रहे हैं, उनके लिए हम दोनों में बैलेंस बनाकर ही कोई एक डिसीजन ले, या फिर आप इनको विश्वास में लेकर डिसीजन ले ले कि आपका जो बुरा है वह नहीं होगा, आपको कंपनसेशन दिया जाएगा। तो जितनी भी आधुनिक योजना है आपको क्वेश्चन वहीं से आएगा, ये नहीं पूछेगा कि भाई नियमगिरी हिल्स का, हाँ प्रीलिम्स में हो सकता है मे भी आ जाए, बिल्कुल पूछा जा सकता है क्योंकि एनसीईआरटी के फैक्ट से बहुत क्वेश्चन, बट आपकी जो तैयारी है बच्चों वह मेंस को ध्यान में रखते हुए करनी है आप सभी को, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक एल्यूमिनियम कंपनी जो है वह प्लानिंग कर रही थी एक रिफाइनर की, लेकिन यहाँ के जो आदिवासी कम्युनिटी है उनको यहाँ से डिस्प्लेस कर दिया जाएगा। अब वो इसका विरोध नहीं करेंगे तो कौन करेगा, ऑब्वियस सी बात है। आपको आपके घर से निकाला जाए इसका विरोध नहीं करोगे, डेफिनेटली, है ना, डेफिनेटली करेंगे। तो चलिए इसका जो केस है वह फिर सुप्रीम कोर्ट गया। तो यहाँ पर बच्चों हमने क्या समझा कि जब हम डेवलपमेंट की बात करेंगे तो इस डेवलपमेंट में आदिवासी जो है वो कहाँ पर है, उनका विस्थापन हो रहा है, वो उस जगह से हटाए जा रहे हैं, ठीक है। चलो आगे देखो, कुछ और इम्पोर्टेंट दो चार पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ। तो माइग्रेशन में फॉर एग्जाम्पल आपका ओडिशा हो गया, ठीक है, ओडिशा का, ओडिशा का आपका नियामगिरी हिल्स, ओडिशा का नियामगिरी हिल्स, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल हो गया, जहाँ पर डोंगरिया कोट जो है इनको वहां से डिस्प्लेस किया जा रहा था। तो बेसिकली काफ़ी सारे ऐसे रीजंस हैं जिसको, जिससे इनको माइग्रेट होना पड़ता है। तो उस रीज़न में क्या है, एक तो देखो फॉरेस्ट पॉलिसीज हो, पॉलिटिकल फोर्स हो गया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया, ठीक है। और भी रीज़न में क्या है, जो बड़ी औद्योगिक परियोजनाएं होती, लार्ज इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट, बस यही कारण है कि लोग जो है वह डैम में कूद रहे हैं कि भाई नहीं, नदी में खड़े हुए हैं। देखना उस वक्त हुआ था ना कि जब सुप्रीम कोर्ट या फिर बाकी सारी चीज़ें चल रही कि सरदार जो सरोवर डैम है हम ऊंचाई बढ़ाएंगे, डैम की जो ऊंचाई है वह बढ़ाएंगे, तो वहां से जो बच्चों डूब का क्षेत्र होता है ना, जो सारा पानी के अंदर चला जाता है कि अब वहां पे पानी भर जाएगा तो सारी जो अच्छी ज़मीन है वह भी डूब गई, जहाँ पर आप पहले एग्रीकल्चर करते थे। और जब कि अब आप देखें कि लैंड डिग्रेडेशन कितनी तेजी से हो रहा है, सरकार जो है इसके लिए अपने लक्ष्य भी तय कर रही है। लैंड डिग्रेडेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो उसका एक कारण भी है कि जो बड़ी बड़ी औद्योगिक परियोजना है जिसमें अच्छी जो ज़मीन है जो नदी के किनारे ही होती है वो डूब जा रही है, है ना। जो खराब ज़मीन है उसको फिर कैसे आप उस पर घर तो बना लोगे, आप उस पर औद्योगिक परियोजना भी कर, लेकिन कृषि कहाँ से करो? और अगर एग्रीकल्चर नहीं होगी तो हम जो है वह अपने लिए जो संसाधन है, ठीक है, जो हमारे अनाज है, ये सारी चीज़ें कहाँ से पैदा होंगी? तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम है नहीं है। तो यहाँ पर देखो बच्चों कि जो लार्ज इंडस्ट्रियल हम प्रोजेक्ट की बात करें, जो माइनिंग प्रोजेक्ट की बात करें, ठीक है, ये सारे प्रोजेक्ट क्या कर रहे हैं, इन्हें हटाने का काम कर रहे हैं। अब हम देखो कि आप पर्यावरण के नाम पे आप कर रहे हो कि भाई ठीक है नेशनल पार्क, अगर आपको कभी लिखना हो, लिखना आ जाए तो आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, ठीक है, तो अगर इन सबको आपने रिजर्व घोषित कर दिया और यहाँ पर अगर फिर ये आदिवासी ग्रुप जा रहा है, तब आपने इन ट्राइबल ग्रुप्स को क्या कहा कि ये जो है वह घुसपैठी है, ठीक है, ये जो है वह क्या है, इनक्रोचर। अब एक बात और सुनो, देखो जब ब्रिटिशर्स के द्वारा बच्चों जब ये देखा गया कि भाई हम तो खामखा ही यहाँ की बाकी चीज़ें कर रहे हैं, जो संसाधन है असली वो तो खेतों में है, ठीक है, और यहाँ पर जो अच्छी लकड़ी है जिसके लिए जैसे वहाँ पर भाई सागौन, शीशम, ये इसके जो खेत बने हुए या फिर अच्छी लकड़ी के जो जंगल है उसको रिजर्व घोषित, और वहाँ पे जो लोग रह रहे थे उनको हटा दिया। और अगर प्राकृतिक संसाधनों पर सभी का अधिकार है और जो ट्राइबल ग्रुप्स वहाँ पर रह रहा था अगर वो वहाँ पर चला जाता तो उसके लिए अपराध सुना दिया जाता, उसको सजा दी जाती है कि तुम इस एरिया में कैसे। तो क्या ये जो रिसोर्सेज है केवल गवर्नमेंट के लिए, क्या ये जो रिसोर्सेज है कि भाई आज भी जो हम नीतियाँ बना रहे हैं अगर ये भी ठीक वैसी ही है जैसे कि कॉलोनियल पीरियड में थी, तो फिर क्या मतलब है हमारे, क्या मतलब है हमारे स्वतंत्र होने का, है ना। तो ये आपको पूरा जो मुद्दा है वह समझना है। मेंस के लिए बहुत अच्छा टॉपिक है, नो डाउट, सब टॉपिक मेंस के लिए बहुत अच्छे हैं। इवन हर एक जो टॉपिक बच्चों याद रखना जो सोसाइटी से जुड़ रहा है वो तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो करंट अफेयर में चल रहा है वो भी बहुत ज्यादा है। बार बार आप देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो आ, आ, इस तरह के डिसीजन है वह दिए जाते हैं ट्राइबल ग्रुप्स को लेकर। UPSC ने क्वेश्चंस भी मेंस में पूछा है, प्रीलिम्स में पूछा है। आपने वन जो अधिकार है जो आपका फॉरेस्ट एक्ट 2005 है और उसमें भी काफी कुछ संशोधन अमेंडमेंट जो है उस वह लेकर चर्चा में रहा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। जो भी ऐसे इसमें मुद्दे हम आगे पढ़ेंगे, चाहे वह हिस्ट्री में पढ़े, चाहे हम पॉलिटी में पढ़े, ज्योग्राफी में पढ़े, इकोनॉमी में पढ़े, हर वो एक मुद्दा, हर वो एक आपका टॉपिक जो कि करंट अफेयर में रेलेवेंट है, सोसाइटी के एक बड़े हिस्से को प्रभावित करता है, वहां से क्वेश्चन आते हैं। आपके मेंस में भी अलग से लिखा हुआ है, है ना, कि जो इस तरह के समाज को उपेक्षित वर्ग है, जो मार्जिनलाइज जो ग्रुप है, कम्युनिटी है, उसके लिए सरकार की योजना है, वो आपसे पूछी जाएंगे। ये आपके मेंस में भी मेंशन, ध्यान रखना इस बात। क्लियर हुआ इतना? क्लियर हुआ? फिर से ये कहानी समझाऊं? चलो फिर से एक बार और, है ना।
देखो बच्चों, जब आर्थिक विकास और आदिवासियों की अगर हम बात करें तो हमारी सभ्यता और जो एम्पायर्स बने उसमें जो फॉरेस्ट थे इनका काफ़ी महत्व था। जनपद महाजनपद में मगध को याद कर लो तो कि उसके पास जो अगर वह जन महाजनपद बना, मगध जो है वह शक्तिशाली साम्राज्य बना, उसके कारण था कि उसके पास जो लैंड थी, जो भूमि थी, वह काफ़ी फर्टाइल थी, है ना, गंगा के किनारे था और साथ ही उसके पास फॉरेस्ट अवेलेबल थे, काम करने वाले कर्मचारी थे, सारी चीज़ें। नाइनटीन सेंचुरी हमने देखा कि इसके पहले जो आदिवासी है उनके लिए कौन सा वर्ड यूज़ होता था, 1931 तक तो इनके लिए बहिष्कृत रिजेक्टेड वर्ड यूज़ होता था और उसके बाद जो है कि 1935 के बाद इनके लिए ट्राइबल वर्ड आया, ऐसा आए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो आदिवासी इनका कंट्रोल और नॉलेज था, लेकिन आफ्टर क्या हुआ, जब कॉलोनियल वर्ल्ड आया ये पावरलेस हो गए, इनके पास कोई कंट्रोल नहीं। और आगे देखो नेक्स्ट क्या है कि नेक्स्ट देखो कि अगर हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट से ट्राइबल ग्रुप को जोड़ें तो forest policy, political force, large industrial project, mining project, national park, wild life sanctuary, ये सारे ऐसे रीज़न हैं, ठीक है, ये सारे ऐसे क्या है बच्चों रीज़न है जिससे ये और भी ज़्यादा साइड में खिसकते चले गए और जो मेन सोसाइटी है उसमें इनको स्थान कभी नहीं मिल पाया। और जब इन्होंने दोबारा वहाँ घुसने की कोशिश की, इनको इनक्रोचर कहा गया, घुसपैठिया कहा गया, ठीक है। तो यहाँ से एक माइग्रेशन का जो मुद्दा है ये काफ़ी बड़ा, माइग्रेशन का जो मुद्दा है बच्चों ये काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमने आदिवासी और डेवलपमेंट को पढ़ा। अब आगे देखो, मुझे नहीं लगता कि अब पढ़ने की जरूरत है, ये आप खुद ही पढ़िएगा बच्चों, ठीक है। अब देखो आगे हम देखते हैं कि अगर हम और माइनॉरिटीज की बात करें, ठीक है, अगर अब हम माइनॉरिटीज की बात करें, अल्पसंख्यक, क्या अल्पसंख्यक वर्ड को कहीं परिभाषित किया गया है? इंपॉर्टेंट है। आप मुझे ये बताएंगे कि क्या अल्पसंख्यक जो वर्ड है इसको कहीं परिभाषित किया गया, कॉन्स्टिट्यूशन किया गया? तो अभी तक हम आदिवासियों की बात कर रहे थे, लेकिन लेकिन तो फर्स्ट पेज है आपका, ठीक है, लेकिन केवल आदिवासी तो नहीं है यहाँ पर, क्या केवल यहाँ पर ट्राइब्स हैं? तो यहाँ पर जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं इनके अलावा भी हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अलावा जैसे हम माइनॉरिटीज़ एंड मुस्लिम की बात यहाँ पर, ठीक है, तो अल्पसंख्यक हैं एंड जो मुस्लिम हैं। तो ये तीन बातें हमें इस चैप्टर में समझना। ट्राइबल ग्रुप का I think बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और आप समझ भी गए। अब नेक्स्ट देखते हैं माइनॉरिटीज़। देखो बच्चों, माइनॉरिटीज़ की जब हम बात करेंगे, आखिर अल्पसंख्यक का मतलब है क्या, अल्पसंख्यक और कॉन्स्टिट्यूशन में इसके क्या प्रोविजन किए गए हैं। अभी अगर हम लेटेस्ट देखें तो जो सरकार है वह इसके लिए क्या क्या प्रयास कर रही है, ठीक है। तो माइनॉरिटीज जो है ना वो कई तरीके की हो सकती है। माइनॉरिटीज या अल्पसंख्यक जो है वह कितने तरीके का होगा, बेसिकली दो चीजें माइनॉरिटी।
हिंदी का जो वर्ड है English से भी आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। अल्पसंख्यक मतलब जो संख्या में कम हो, अल्पसंख्यक मतलब क्या है, जो संख्या में कम हो, हम एक ऐसे वर्ग की बात कर रहे हैं। और इसमें क्या है, आर्टिकल 20, सबसे पहले तो देखो मैं कॉन्स्टिट्यूशन की बात करती हूँ ताकि आपको अगर इससे रिलेट करके कॉन्स्टिट्यूशन में कोई आर्टिकल या कोई शेड्यूल या कुछ भी पूछा जाए आप उसका आंसर कर पाएँ। तो बच्चों हमारे संविधान में जो आपका फंडामेंटल राइट है, है ना, आर्टिकल 29 एंड 30, आर्टिकल 29 एंड 30 में जो एजुकेशनल एंड जो कल्चरल जो राइट दिए गए हैं, जो सांस्कृतिक शिक्षा के अधिकार हैं, वो सभी समुदाय को है और उसी के साथ साथ अल्पसंख्यक में जो एसटीज है उनको भी शामिल किया गया है, ठीक है। तो आर्टिकल 29 30 आपका क्या है, संविधान के पार्ट 3, ठीक है। ये पहली बात हो गई। अब सेकंड देखो कि फंडामेंटल राइट जो है आर्टिकल 29 और 30, ये दो तरह के माइनॉरिटीज़ को परिभाषित करता है। मतलब इसमें दो जो वर्ड है वह माइनॉरिटीज़ के लिखे हुए हैं। तो माइनॉरिटी जो टर्म है ये एक तो रिलीजियस हो सकता है, धार्मिक, और दूसरा होता है भाषा के आधार पर, लिंग्विस्टिक, ठीक है। एक तो धर्म और दूसरा भाषा, एक तो धर्म और दूसरा भाषा, इन दो आधारों पर जो हमारा फंडामेंटल राइट है पार्ट 3 ये व्यवस्था करता है इनके अधिकार की, इनके एजुकेशन की और इनके कल्चर की, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वह इक्वलिटी की बात करता है और वह कमिटेड है कि सोसाइटी में इक्वलिटी जो है वह बनी रहे, ठीक है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो गई। इसके अलावा देखो बच्चों आगे कि जब हम अल्पसंख्यक की बात करते हैं तो ये बेसिकली संख्या को भी बताता है, ये आबादी को भी बताता है, ठीक है। संख्या या आबादी मतलब मान लो किसी सोसाइटी में तो 100 लोग हैं वह रह रहे हैं और इस 100 में से एक जगह पर 90 लोगों की कम्युनिटी है और एक बार 10 लोगों की, तो माइनॉरिटीज कौन हुए, ये हो गए, ठीक है। ये माइनॉरिटीज हो गए, ये आपके, तो यहाँ पर हम जो चर्चा है वह इन 10 लोगों को करना है और सरकार इसके लिए क्या प्रयास करेगी उस पर हमें चर्चा करना है। अब आगे देखो बच्चों की मतलब संख्या की दृष्टि से भी जो लोग कैसे हो, कम हो, बाकी आबादी में कम हो, ठीक है। तो यहाँ पर मेजोरिटी कल्चर, अब देखो आगे प्रॉब्लम कहाँ से शुरू, यहाँ तक तो प्रॉब्लम नहीं थी, प्रॉब्लम जानते हैं कहाँ थी? प्रॉब्लम थी कि जब हम मेजोरिटी की बात करेंगे तो ये जो मेजोरिटी है ये पॉलिसी पॉलिसीज़ को अपने पक्ष में कर ले रहा है, ठीक है। क्यों कर ले रहा है? क्योंकि इसका जो कल्चर है, क्योंकि इसका जो कल्चर है, जो इसकी लाइफस्टाइल है, इसके जो विचार है, उससे गवर्नमेंट एंड सोसाइटी जो है वह इन्फ्लुएंस हो रही है, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा लोग हैं सोसाइटी। अब देखो आप ही सोचो कि आपको अगर 20 लोग मिले और उसमें से 18 लोग आपसे एक बात करें, दो लोग आपसे अलग बात करें, आप किसकी 18 लोगों से।
ज़्यादातर लोग, भले वो ज़्यादातर लोग आपसे गलत बात कहें, बट आप इन्फ्लुएंस तो उस चीज़ से हो गए ना। तो यहाँ पर क्या है बच्चों कि जो मेजोरिटी है वह क्या कर रही है, ऐसी पॉलिसीज बनाने को मजबूर कर रही है। ऐसे क्यों? क्योंकि इसके कल्चर से, इसके लाइफस्टाइल से सोसाइटी एंड जो गवर्नमेंट है वह प्रभावित हो जाती है, और इससे, इसी मेजोरिटी के इन्फ्लुएंस होने से जो माइनॉरिटीज़ है वो साइड हो रही है, ठीक है। जो माइनॉरिटीज़ है ये क्या हो जा रही है, ये साइड हो जा रही है। और जैसे जैसे इसका प्रभाव पड़ेगा ना, वैसे वैसे जो ये माइनॉरिटीज़ का हिस्सा है ना वो पहले यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा, मतलब इसको धकेला जा रहा है। क्या किया जा रहा है, इसको पुश किया जा रहा है कॉर्नर में रहने के लिए। तो यहाँ पर क्या है कि माइनॉरिटीज़ के साथ काफ़ी डिसएडवांटेज जुड़े होते हैं, एक डिस्क्रिमिनेशन जो है, भेदभाव जो है वो जुड़ा होता है, ठीक है। तो इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन ने काफ़ी जो सेफ गार्ड है वह दे रखे। अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज में हमने देखा कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 29 30 है, या फिर अगर हम कहें कि माइनॉरिटीज का मतलब क्या होगा, संख्या या आबादी के अनुसार भी कम होना, फॉर एग्जांपल 90 एंड 10। मेजोरिटी जो है वह इन्फ्लुएंस कर ले रहा है अपने culture and society and government को, ठीक है, कि इसके पक्ष में नीतियां जो है वह ज़्यादा बन रही हैं, और यहाँ से जो ये मेजोरिटी माइनॉरिटीज़ है उसे डिसएडवांटेज एंड डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, वो यहाँ पर साइड में खिसकता जा रहा है, ठीक है। हो गया यहाँ तक। अब आगे सब आगे क्या है बच्चों कि चूंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का जो फंडामेंटल राइट है, अब चलो यहाँ से लेके अब सीधा फिर से इसको, ठीक है, ध्यान से सुनो, फिर से इससे हम इसको जोड़ देते हैं कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह प्रतिबद्ध है कि हम क्या करें, जो कोई भी समाज का कोई भी तबका ऐसा ना हो जिसको लाभ ना मिले, उसे भी बराबर लाभ मिले, इसके लिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, प्रतिबद्ध, ठीक है, committed to protection India's culture and diversity and promoting equality and justice, ये हमारा फंडामेंटल राइट हो गया। अब इसमें एक छोटा सा पॉइंट जो कि मुस्लिम कम्युनिटी, ठीक है, ज़्यादा उसको डिस्कस नहीं करेंगे, बहुत छोटा सा, कि जब बच्चों हम अगर हम मुस्लिम कम्युनिटी, तो यहाँ पर 2011 का जो जनगणना है इसके अकॉर्डिंगली इंडिया में 14.2% है मुस्लिम कम्युनिटी, ठीक है। और मुस्लिम कम्युनिटी की भारत में क्या कंडीशन है, क्या इसका स्टेटस है, इसके लिए कमेटी बनती है justice Rajendra Sachar committee. Justice Rajendra Sachar committee बनती है, जो कि इसके ये एग्जामिन करना था कि सोशल इकोनॉमिक एंड एजुकेशन जो स्टेटस है वह मुस्लिम कम्युनिटी का क्या है, ठीक है। तो साथ ही देखो कि ये जो राजेंद्र समिति सच्चर समिति है, इसके द्वारा ये कहा गया, जैसे लोगों के मन में ये होता है ना कि इनके जो बच्चे हैं वह मदरसे में ही पढ़ रहे हैं। तो राजेंद्र जो सच्चर समिति है इसने इस फैक्ट को बताया कि केवल फोर परसेंट ही ऐसे फैमिलीज हैं, फोर परसेंट ही है जिनके बच्चे जो है वह मदरसे में पढ़ रहे हैं, बाकी सिक्सटी जो परसेंट है वो किसी गवर्नमेंट या प्राइवेट स्कूल पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो मुस्लिम को लेकर अल्पसंख्यकों की जब हम बात करें, देखो अगर आपके अगर आपके मन में एक डर पैदा होता है जो कि स्वाभाविक भी हो जाता है कि भाई अगर आप हिंदू परिवार से, वैसे इस मुद्दे पर कहने से लोग बचते हैं, ठीक है, लेकिन हम जो इस चीज़ की चर्चा करनी है, है ना, कि अगर अल्पसंख्यक हम धर्म के आधार पर, कि अगर आप हिंदू फैमिली से है या फिर मुस्लिम फैमिली से है तो एक दूसरे के प्रति तो जब लोग बार बार बोलेंगे आप उस बात से प्रभावित होंगे तो एक दूसरे की कम्युनिटी के लिए एक हिंसा, एक डर का जो माहौल है, एक एक अनसेफ्टी का जो माहौल है वो पैदा हो जाता है, आप विश्वास नहीं कर पाते जल्दी से। तो ये क्या है कि ये आपके जब हमने पूर्वाग्रह की बात की थी कि धीरे धीरे आपके ऐसे अनफेयर ओपिनियन जो है वह एक स्टीरियोटाइप में डेवलप हो गए, रूढ़िबद्ध बन गए और आप उसी के अकॉर्डिंगली जब एक्ट करते हो वो डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है और वही आप अल्पसंख्यक को, वही आप आदिवासी कम्युनिटी के लिए कर रहे हो कि नहीं भाई हम जब जाएंगे तो ये झिंगा लाला हू करते हमें मिलेंगे, ये हमें केवल डांस करते मिलेंगे, इनको कुछ आता नहीं है, ना ये टेक्नोलॉजी को लेकर फ्रेंडली है और ना ही न्यू आइडियोलॉजीज को लेकर फ्रेंडली है। ठीक वैसे ही आपने देख लिया कि भाई एस सी एस टी जो मुस्लिम कम्युनिटी है वे क्या करें, वे अपने बच्चों को पढ़ाना पसंद नहीं करते, बच्चों को पढ़ाना पसंद नहीं करते, ये आपने सोच लिया। लेकिन जब आप उसका फैक्ट देखेंगे कि ये जो कम्युनिटी है चूंकि हाशिए पर है और हाशिए पर होने का कारण इसका पॉवर्टी है, इसकी गरीबी है, और अगर गरीबी है तो ये खाएंगे या फिर एजुकेशन देंगे। तो यहाँ पर जब हम आदिवासियों की बात करेंगे, ठीक है, हम और और जो ट्राइबल ग्रुप्स है उनकी बात करेंगे, एस सी एस टीज की बात करते हैं, मुस्लिम कम्युनिटीज़ की बात करते हैं कि अगर आपका स्टेटस जो है या फिर पॉवर्टी है, बहुत ज़्यादा वेल्थी फैमिली नहीं है, तब वो क्या करेंगे, एजुकेशन बचते हैं। क्यों? क्योंकि आपको बाकी चीज़ मैनेज करना। तो यहाँ पर ये जो है हमारा टॉपिक हुआ, इसमें एक दो बातें और हैं जो कि हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। क्वेश्चंस जो है बच्चों मैं नेक्स्ट में सॉल्व कराऊंगी। तो आज की क्लास में हमने बात की अंडरस्टैंडिंग marginalisation. दो एक्ट हमें पढ़ने हैं कन्फ्रंटिंग को लेकर, वो नेक्स्ट क्लास में हम कर लेंगे, ठीक है। अभी हमने देखो क्या क्या चर्चा की कि आखिर जब हम हाशियाकरण की बात करेंगे, marginalisation की बात करेंगे, यानी पेज का ये वाला हिस्सा और समाज के इस हिस्से में ट्राइबल है, माइनॉरिटीज है, मुस्लिम है, और चूंकि हम क्यों किसी से भेदभाव कर रहे हैं, क्योंकि बस वह डिफरेंट डिफरेंट उसकी भाषा है, उसका कस्टम है, उसके रिलीजन है, ठीक है। चलो आगे हमने बात की कि आदिवासी जो है वह क्या है, मूल निवासी होंगे, ठीक है। हमने नियामगिरी हिल्स की बात की, करिया कोंड की हमने बात की। करंट अफेयर में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद करोगे, ठीक है, कि कौन कौन से जो समुदाय हैं वह कहाँ के हैं, हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किसे एसटी कम्युनिटी जो है वह कहा गया, ठीक है। और हमने डेवलपमेंट और जो आदिवासी है, क्या इसकी प्रॉब्लम है, उसको भी हमने समझा कीवर्ड्स के। क्लियर? चलिए बाकी सारी चीज़ें जो है वह हम अपनी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो जुड़े रहिए बच्चों। एंड UPSC हिंदी चैनल जो है उस पर भी आपको काफ़ी सारे वैल्यूएबल जो आपके यहाँ पर क्लासेस हो रही है वो सारी आपको वहाँ पर भी मिलेगी हिंदी भाषा में। तो जो भी बच्चे ऐसे जिन्होंने UPSC Hindi चैनल, अ, upsc wallah Hindi को नहीं ज्वाइन किया है, आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा, वीडियोस भी अवेलेबल है उसके बारे में, तो आपको इजीली जो है उसका एक्सेस मिल जाएगा। सब्सक्राइब कीजिए, बाकी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बच्चों कीप स्टडिंग है ना, एंड जुड़े रहिए। Thank you, thank you so much.